हमारे चैनल को सब्सक्राइब करें और बेल आइकन दबाएँ।
हेलो, नमस्कार, जय हिंद। आज का टॉपिक है pocso act और अन्य एक्ट से संबंधित क्वेश्चन आंसर के रूप में लाए हैं, जिससे कि रिवीजन हो सके। पिछले वीडियो में हमने pocso act से संबंधित छियालीस मिनट का वीडियो डाला था, जिसमें सबको ट्रिक्स याद करने की कोशिश किया था, याद कराने की कोशिश करा था। उसके बाद इससे रिवीजन हो जाएगा आपको, और उसके बाद फिर मैं दोनों को देखकर एक बार रिव्यू करूँगा। उसके बाद दस कुछ थोड़ा बहुत जो इंपॉर्टेंट अगर बचा होगा तो उसको 10-15 मिनट की वीडियो में फिर एक बार डाल दूंगा, अगर बचा होगा तो। तो इसको एक बार देख लें, और एक बार इस वीडियो को देखने के बाद वो छियालीस मिनट वाला वीडियो दोबारा देखें, जिससे कि आपका वो जो पिछला वाला ट्रिक है आसानी से याद हो जाए। इसको देखने के बाद उसको देखेंगे तो ज़्यादा जल्दी कंठस्थ होगा। इस प्रकार से मैं जान। और एक और है कि कुछ बच्चे मैसेज करते हैं PDF O इत्यादि के लिए, जो हमारा व्हाट्सअप नंबर है सात सौ पैंतीस एक दो तीन सात आठ नौ एक, ये हमारा व्हाट्सअप नंबर है। इस व्हाट्सअप नंबर पर आपको मैसेज कर सकते हैं, कोई क्वेश्चन वोश्चन हो तो मैसेज कर सकते हैं। बाकी PDF सीडीएफ के लिए dron GS research centre नाम से, sorry drone GS research centre, GS research, drone GS research इस नाम से जो है कि teligram channel बना हुआ है, आप वहां से जाकर अपना PDF सीडीएफ ले सकते हैं। उसको ज्वाइन कर लीजिए सर्च करके, और वहाँ से PDF प्राप्त कर सकते हैं। कुछ बच्चों का कुछ डाउट है, थोड़ा सा एक मिनट मैं और ले लूँगा। मेमोरी की सबसे छोटी यूनिट, हमने बताया था कि मेमोरी की सबसे छोटी यूनिट बाइट होती है। कई बच्चों ने बार बार कंफ्यूजन क्रिएट किया, तो मैं उनको बता दूं कि बीट, एक बाइट जो है आठ बिट से मिलकर बना होता है। आप यही सोच रहे होंगे कि बीट जो है कि बाइट जो है बीट से ही मिलकर बना है, तो हाँ सही बात है, बाइट बीट से मिलकर बना है। एक बाइट में आठ बिट होता है, एक बाइट में आठ बिट होता है। लेकिन फिर भी आप कोई भी फोल्डर, कुछ भी, कोई भी फाइल अगर आप सेव करना चाहें, वो उसमें कुछ ना लिखा हो तो भी वो बाइट में सेव होगा। भले ही जीरो बाइट दिखाए, लेकिन बाइट ही दिखाएगा, कभी भी बिट नहीं दिखाएगा। मेमोरी की सबसे छोटी यूनिट बाइट ही होती है, बिट नहीं होती है। आप कहेंगे कि सबसे छोटा तो ये है, जैसे कोशिका, शरीर की सबसे छोटी इकाई क्या होती है? कोशिका होती है। अब कोशिका भी तो बहुत सारे अंगों से मिलकर बना होता है, उसमें गल्जिका होता है, लाइसोसोम होता है, न्यूक्लियस होता है, कोशिका झिल्ली, कोशिका भित्ति, बहुत सारी चीज़ होते हैं उसमें भी। तो इसका मतलब ये तो नहीं कि सबसे छोटी इकाई उसका गल्जिका हो गया, ऐसा तो नहीं है ना, माइटोकॉन्ड्रिया हो गया, ऐसा नहीं है। सबके शरीर के सबसे छोटी इकाई कोशिका को ही बोला जाता है। उसी प्रकार से मेमोरी की सबसे छोटी इकाई बाइट होगा, बिट नहीं होगा। ये कंफ्यूजन अधिकांश किताबों में मिलता है, आप अभी कंफर्म कर लें कि बाइट होगा और बाइट ही होगा।
एक टीचर स्टूडेंट रेशियो का कंफ्यूजन आ रहा है, बच्चे कंफ्यूजन जता रहा है टीचर स्टूडेंट रेशियो का। तो बता दूँ कि टीचर स्टूडेंट रेशियो एक तीस हमने बताया था, एक और तीस का रेशियो, और उसके बाद अपर में एक चालीस हमने बताया था, एक पैंतीस बताया था, चालीस नहीं बताया था, सॉरी, एक तीस एक तीस और एक पैंतीस का रेशियो हमने बताया था। कुछ बच्चों का कंफ्यूजन हुआ कि एक तीस और एक चालीस होता है। हाँ वो भी होता है, जब संख्या ढाई सौ से पार चली जाती है तो एक चालीस का रेशियो वहाँ बदल जाता है रेशियो, और ढाई सौ से कम होते रेशियो ये होता है। आपका कहना सही है, तो अलग अलग कंडीशन पर डिपेंड है, ये भी सही है। तो आप सामान्य कंडीशन क्या है? सामान्य कंडीशन है कि एक तीस और एक पैंतीस ही होगा। चलिए देखते हैं। पहला क्वेश्चन है, भारत में बाल श्रम निषेध और विनियमन अधिनियम उन्नीस सौ छियासी का दायरा क्या है? यह भारत के केवल कुछ राज्यों पर लागू होता है, इसका विस्तार संपूर्ण भारत पर है, यह केवल विशिष्ट वर्ग के प्रतिष्ठानों पर लागू होता है, यह केवल अधिनियम के भाग थर्ड पर लागू होता है। तो आपको पता है कि जम्मू कश्मीर पहले नहीं था इसमें, और जम्मू कश्मीर से विशेष राज्य का दर्जा हट जाने के बाद यह संपूर्ण भारत पर लागू होता है। नेक्स्ट है, अधिनियम के अनुसार किसी प्रतिष्ठान के अधिभोगी को इंस्पेक्टर को लिखित नोटिस कब भेजना चाहिए? इस अधिनियम के प्रारंभ होने के सात दिनों के भीतर, अधिनियम के प्रारंभ होने के पंद्रह दिनों के भीतर, अधिनियम के प्रारंभ होने के तीस दिनों के भीतर, अधिनियम के प्रारंभ होने के नब्बे दिनों के भीतर। आप किन, आप इसका आंसर सोचें, दो मिनट का, पाँच सेकंड का टाइम दूँगा, ज़्यादा नहीं टाइम दूँगा मैं आपको। चलें, सी है, अधिनियम के प्रारंभ होने के तीस दिनों के भीतर इंस्पेक्टर को नोटिस। आर्टिकल नौ मैंने बताया, धारा नौ मैंने बताया था आपको, धारा नौ में इंस्पेक्टर को नोटिस है। बाल श्रम निषेध और विनियमन अधिनियम उन्नीस सौ छियासी के तहत किसी प्रतिष्ठान का अधिष्ठाता बच्चों के लिए निर्दिष्ट साप्ताहिक अवकाश को कितनी बार बदल सकता है? सप्ताह में एक बार, महीने में एक बार, दो महीने में एक बार और तीन महीने में एक बार। तो नब्बे दिन में एक बार बदला जा सकता है, यानी कि बच्चे को सात घंटे आप काम कराए, उसके बाद उसमें छुट्टी देना पड़ेगा, लगातार तीन घंटे से अधिक काम नहीं करा सकते। उसके बाद एक हफ्ते में एक बार छुट्टी मिलेगी, उस छुट्टी का दिन कब होगा, किस दिन को छुट्टी मिलेगी, डिसाइड करने का अधिकार उसका अधिष्ठाता को है। लेकिन एक बार वो डिसाइड कर दिया तो नब्बे दिनों तक उसको बदल नहीं सकता है, नब्बे दिनों के बाद ही बदल पाएगा। बाल श्रम निषेध और विनियमन अधिनियम उन्नीस सौ छियासी के तहत बच्चों को कितने घंटों के दौरान काम करने से प्रतिबंधित किया गया है? शाम पाँच बजे से छः बजे, शाम छः बजे से सुबह सात बजे, शाम सात बजे से सुबह आठ बजे, शाम आठ बजे से सुबह नौ बजे। बच्चों का सामान्य परिस्थितियों में काम कितना बच्चों से लिया जाता है? सात घंटे। और तो सात घंटे तो शाम सात बजे से शुरू होगा और सुबह आठ बजे तक, सात के बाद आठ बजेगा तो शाम सात बजे से सुबह आठ बजे तक बच्चों से काम नहीं लिया जा सकता है।
बाल श्रम निषेध और विनियमन अधिनियम उन्नीस सौ छियासी के अनुसार कोई बच्चा किसी भी प्रतिष्ठान में अधिकतम कितनी अवधि तक लगातार काम कर सकता है? अभी मैंने बताया, तीन घंटे लगातार काम कर सकता है, सात घंटे तक कार्य कर सकता है। बाल श्रम निषेध और विनियमन अधिनियम उन्नीस सौ छियासी के भाग थर्ड के प्रावधान किस प्रकार की स्थापना में लागू होते हैं? खतरनाक व्यवसायों और प्रक्रियाओं वाले प्रतिष्ठान में, प्रतिष्ठान जहां बच्चे कार्यरत हैं, गैर खतरनाक व्यवसायों और प्रक्रियाओं वाले प्रतिष्ठान में, राज्य सरकार द्वारा नियंत्रित प्रतिष्ठान में। तो इसका आंसर होगा गैर खतरनाक व्यवसायों और प्रक्रियाओं वाले प्रतिष्ठान में। इसके लिए भाग थर्ड क्या है ये हमने बताया था आपको, child labour prevention and regulatory act उन्नीस सौ छियासी, इसमें चार भाग हैं, बाईस धाराएं और चार धाराएं निरसित हैं, सस्पेंडेड हैं। इसमें से भाग तीन था बालकों के काम की स्थितियों के विनिमय छह धारा छह से तेरह तक, इसमें से ये छह से तेरह ये था, छह से तेरह आपको दिख रहा है। इस बार इसके बारे में हम लोग पढ़ चुके हैं, याद कर चुके हैं। नेक्स्ट है अधिनियम के तहत स्थापित बाल श्रम तकनीक सलाहकार समिति की प्राथमिक भूमिका क्या है? ये है राज्य स्तर पर बाल श्रम कानून को लागू करना, बी है राज्य सरकारों को सलाहकारी सिफारिशें प्रदान करना, सी कुछ व्यवसायों में बच्चों के काम के घंटों को विनियमित करना, डी व्यवसायों और प्रक्रियाओं को अनुसूची में जोड़ने पर केंद्र सरकार को सलाह देना। क्या है इसका आंसर होगा डी, व्यवसायों और प्रक्रियाओं में को अनुसूची में जोड़ने पर केंद्र सरकार को सलाह देना। यही सलाहकार समिति, क्योंकि बाल श्रम अधिनियम केंद्र के सरकार के द्वारा बनाया गया है, केंद्र के सरकार के द्वारा रेगुलेट कर किया जाता है, इसमें समिति बनती है और जब केंद्र सरकार के द्वारा बनाया जाता है तो व्यवसायों और प्रक्रियाओं के अनुसूची में जोड़ने पर किसको सिफारिश करेगा? केंद्र सरकार को सलाह देगा ना, क्योंकि पावर तो केंद्र सरकार के पास है इस मामले में। बाल श्रम निषेध और विनियमन अधिनियम उन्नीस सौ छियासी के तहत निषिद्ध व्यवसायों और प्रक्रियाओं के अनुसूची में संशोधन करने का अधिकार किसके पास है? राज्य सरकार, स्थानीय नगर पालिकाएं, केंद्र सरकार, बाल श्रम अधिक निरीक्षक। तो इसका आंसर होगा केंद्र सरकार। हमने अभी बताया ये अधिनियम ही केंद्र का है, पूरे भारत पर जब लागू होता है तो केंद्र का है, और जब केंद्र का है तो उस पर उस पावर किसको होगी? केंद्र सरकार को होगी। बाल श्रम निषेध और विनियमन अधिनियम उन्नीस सौ छियासी के तहत किन परिस्थितियों में बच्चों को अनुसूची में उल्लिखित व्यवसायों प्रक्रियाओं में काम करने की अनुमति दी जाती है? यह बच्चे अनुसूची में उल्लिखित किसी भी व्यवसाय प्रक्रियाओं में काम कर सकते हैं। बी है बच्चे ऐसे व्यवसाय प्रक्रियाओं में काम कर सकते हैं यदि उनकी देख रेख वयस्कों द्वारा की जाती हो। सी है बच्चे इन व्यवसायों प्रक्रियाओं में काम कर सकते हैं यदि काम कब्जाधारी के परिवार सरकार द्वारा स्थापित स्कूलों में किया जाता हो। और डी बच्चों को इन व्यवसायों प्रक्रियाओं में बिना किसी प्रतिबंध के काम करने की अनुमति है।
आंसर है सी। बच्चे इन व्यवसायों प्रक्रियाओं में काम कर सकते हैं। यदि काम कब्जाधारी के परिवार और सरकार द्वारा स्थापित स्कूलों में किया गया है, यानी कि अपने परिवार के लिए तो काम कर सकते हैं। सरकारी स्कूलों में जैसे वो कृषि मान सपोज़ करें कि कृषि के सब्जेक्ट उनके पास होगा ही, और उस कृषि से संबंधित फूल वूलों का बाग लगा, लगवा रहे हैं, फूल में बाग लगाना सिखाया जा रहा है, खोदना मिट्टी सिखाया जा रहा है इत्यादि, या स्वच्छता के संबंध में सिखाया जा रहा है, तो आप ये नहीं कर सकते कि बाल श्रम किया गया है। तो स्कूलों में कर सकता है अथवा अपने घर के लोगों का हाथ बटाने में कोई समस्या है नहीं। बाल श्रम निषेध विनियमन और अधिनियम उन्नीस सौ छियासी के तहत स्थापना स्थापना शब्द में क्या शामिल है? केवल एक कारखाने और विनियमन इकाइयाँ, बी केवल वाणिज्यिक प्रतिष्ठान और दुकानें, सी है विभिन्न प्रकार के स्थान जिसमें दुकानें, कार्यशालाएँ, फार्म, होटल, रेस्तरां और बहुत कुछ शामिल है, और डी है केवल सरकारी कार्यालय और प्रशासनिक भवन। स्थापना, सबसे पहले स्थापना परिभाषित कहाँ है? तो हमने बताया था टू डी में प्रतिष्ठान प्र, प्रति, प्रतिष्ठान। टू डी में प्रति लिख रहे हैं तो यहाँ पर फोर बन रहा है, यहाँ भी फोर बन रहा है, बार बार फोर आ रहा है, और डी का मतलब फोर होता है, तो टू डी में प्रतिष्ठान की परिभाषा यहीं बताए थे। तो प्रतिष्ठान का मतलब स्थापना से लिया जाता है, तो टू डी में इसकी परिभाषा दी गई है। विभिन्न प्रकार के स्थान जिसमें दुकानें, कार्यशालाएं, फार्म, होटल, रेस्तरां और बहुत कुछ शामिल है, तो उसमें जो ये स्थापना के अंतर्गत आ जाएगा, यानी कि सबकी स्थापना की जाती है। ये केवल जो शब्द आया है उसको सीमित कर दे रहा है। ऑप्शन तो चारों सही है, लेकिन सबसे ज्यादा सटीक ऑप्शन सी होगा। अधिनियम के तहत सप्ताह को कैसे परिभाषित किया जाता है? सप्ताह को परिभाषित कहाँ किया गया है? टू आई में। हमने बताया था कि तीन सप्ताह बाद आई, चार सप्ताह बाद आई, पांच सप्ताह बाद आई, यानी कि कितने सप्ताह बाद आई, तो तीन सप्ताह बाद आई, दो सप्ताह बाद, यानी कि आई में परिभाषित किया गया सप्ताह को। तो अधिनियम के तहत सप्ताह को कैसे परिभाषित किया गया है? रविवार की आधी रात से शुरू होने वाली सात दिनों की अवधि, बी है सोमवार की आधी रात से शुरू होने वाली सात दिनों की अवधि, सी है शनिवार की आधी रात से शुरू होने वाली सात दिनों की अवधि, और डी है शुक्रवार की आधी रात से शुरू होने वाली सात दिनों की अवधि। इसका आंसर है शनिवार की आधी रात से शुरू होने वाली सात दिनों की अवधि। शनिवार को आधी रात से शुरू हो जाएंगे, आगे अगला दिन संडे आ जाएगा, तो पहला दिन संडे ही होगा, पहला दिन संडे, दूसरा दिन मंडे, इस प्रकार से सप्ताह चलेगा। तो सबसे लास्ट में क्या आएगा? शनिवार आएगा। तो शनिवार को आधी रात जब होगी बारह बजेगा तो क्या हो जाएगा? अगला दिन मंडे संडे हो जाएगा, पहला दिन आ जाएगा।
क्योंकि 12 बजे रात को दिन बदल जाता है, आपको अच्छे से पता होगा। बाल श्रम निषेध और विनियमन अधिनियम उन्नीस छियासी के तहत किसी व्यक्ति को बच्चा माने जाने की आयु सीमा क्या है? किसी व्यक्ति को बच्चा, बाल श्रम निषेध के तहत किसी व्यक्ति को बच्चा कैसे माना जाता है? हमने बताया था किस अधिनियम में बच्चा किस आयु के वर्ग के को माना जाता है। तो बाल श्रम में जीरो सॉरी छः से चौदह वर्ष के आयु के बच्चा माना जाता है। सॉरी छः से चौदह नहीं, जीरो से चौदह, जीरो से चौदह वर्ष से बच्चा माना जाता है, बाल श्रम में नहीं माना जाता है इसको। इसको माना जाता है शिक्षा का अधिकार अधिनियम में, यानी कि आरटीई में माना जाता है। अट्ठारह वर्ष तक माना जाता है पॉक्सो में, पॉक्सो में अठारह या सोलह, अठारह या सोलह माना जाता है, अलग अलग कंडीशंस हैं। अट्ठारह ही माना जाता है बाल श्रम में, बाल श्रम निषेध के लिए चौदह माना जाता है, यानी कि चौदह वर्ष तक के आयु के बच्चों को किसी खान कारखाने या अन्य कोई भी खतरनाक रोजगार में नहीं लगा, का खतरनाक रोजगार में नहीं लगाया जा सकता है। इसमें अगर संविधान में बात करें तो आर्टिकल चौबीस भी यही कहता है, संविधान का अनुच्छेद चौबीस। तो ये आंसर आपका हो जाएगा। अधिनियम के तहत केंद्र सरकार या विशिष्ट प्राधिकरणों द्वारा नियंत्रित प्रतिष्ठानों के लिए उचित सरकार का क्या अर्थ है? उचित सरकार अधिनियम, अधिनियम पूरे भारत में लागू है, यानी कि केंद्र सरकार का नियंत्रण है, और जब केंद्र सरकार का नियंत्रण होगा तो उचित सरकार का अर्थ क्या होगा? केंद्र सरकार होगा। वहीं राज्य के लिए होता तो उचित सरकार का अर्थ होगा, होता राज्य सरकार हो जाता। यानी कि उचित का मतलब कि जो भी सरकार उचित हो, तो केंद्र की बात है, केंद्र के लिए अधिनियम है, केंद्र का अधिनियम है, तो उचित सरकार यहाँ केंद्र सरकार होगा। उचित सरकार की परिभाषा कहाँ दी गई है? टू ए में दी गई है, हम लोगों ने पढ़ा था ए सरकार। बाल श्रम निषेध और विनियमन अधिनियम उन्नीस छियासी में कब्जाधारी शब्द का क्या अर्थ है? ये है किसी प्रतिष्ठान में सुरक्षा उपायों के लिए जिम्मेदार व्यक्ति। बी है वह व्यक्ति जो किसी प्रतिष्ठान के दिन प्रतिदिन के कार्यों का प्रबंधन करता है। सी है वह व्यक्ति जिसका किसी प्रतिष्ठान के मामलों पर अंतिम नियंत्रण होता है। और डी वह व्यक्ति जो उस भूमि का मालिक है जहां प्रतिष्ठान स्थित है। सी आंसर होगा वह व्यक्ति जिसका किसी प्रतिष्ठान के मामलों पर अंतिम रूप से नियंत्रण होता है, यानी कि अंतिम रूप से नियंत्रण होता है प्रारंभिक समय, यानी कि कोई मालिक है उसका सबसे पहले उसका मैनेजर वैनेजर भी हो सकता है नियंत्रण करने के लिए, लेकिन वो मैनेजर अंतिम नियंत्रण नहीं है ना, सबसे अंतिम नियंत्रण कौन होगा? मालिक ही होगा। तो इसलिए सब अंतिम नियंत्रण आंसर आएगा, सिर्फ नियंत्रण नहीं अंतिम नियंत्रण।
बाल श्रम निषेध विनियम और अधिनियम उन्नीस सौ छियासी की धारा नौ के अनुसार नोटिस देने में विफल रहने पर क्या अधिकार है? धारा नौ बोला था इंस्पेक्टर को नोटिस, धारा नौ यही था, इंस्पेक्टर को नोटिस विफल रहने पर क्या अधिकार है? आवश्यक नोटिस देने में विफल रहने पर क्या है? ऑप्शन ए है तीन महीने से कम नहीं बल्कि एक महीने से अधिक की अवधि के लिए सजा कारावास की। बी है जुर्माना दस हजार रुपये से कम नहीं लेकिन बीस हजार रुपये से अधिक नहीं। सी है साधारण कारावास एक महीने से अधिक नहीं। डी है छह महीने से कम नहीं बल्कि दो साल से अधिक की अवधि के लिए कारावास और दस हजार रुपये का जुर्माना। इसका आंसर है सी, साधारण कारावास एक महीने से अधिक नहीं। उसको साधारण कारावास दे दो, अगर ऐसा हुआ है तो साधारण कारावास दे दो एक महीने के लिए, एक महीना काफी है, तीस दिन रह लेगा तो उसके अकड़ ढीली हो जाएगी। अनुच्छेद उन्नीस है बाल श्रम निषेध और विनियमन अधिनियम उन्नीस सौ छियासी के तहत प्रतिष्ठानों में नियोजित या काम करने की अनुमति वाले बच्चों के स्वास्थ्य और सुरक्षा के नियम बनाने का अधिकार किसे है? ऑप्शन ए है स्थानीय नगर पालिकाएं, बी है प्रतिष्ठान का अधिभोगी, सी है उपयुक्त सरकार आधिकारिक राजपत्र में एक अधिसूचना के माध्यम से, और डी है बाल श्रम निरीक्षक। इसका आंसर होगा सी, उपयुक्त सरकार अधिकारी राजपत्र में एक अधिसूचना के माध्यम से। उपयुक्त सरकार का मतलब कि अभी मतलब मैंने बताया था, उपयुक्त सरकार का मतलब कि अगर वो अधिनियम राज्य का है तो राज्य सरकार, और अधिनियम केंद्र का है तो केंद्र सरकार। उपयुक्त सरकार का मतलब कि तो ये सरकार टू ए में उपयुक्त सरकार की परिभाषा है ना, तो ये क्या करेगा, उपयुक्त सरकार अधिक आधिकारिक राजपत्र में एक अधिसूचना के माध्यम से इसके बारे में अधिसूचित करेगा। सत्रह है रेलवे स्टेशनों, बंदरगाहों या कार्यस्थलों पर बाल श्रम निषेध और विनियमन अधिनियम उन्नीस सौ छियासी की धारा तीन और चौदह के सार वाले नोटिस को प्रदर्शित करने के लिए कौन जिम्मेदार है? ए है स्थानीय नगर पालिका, बी है रेलवे प्रशासन, बंदरगाह प्राधिकरण और प्रत्येक अधिभोगी, सी है केंद्र सरकार और डी है बाल श्रम निरीक्षक। आंसर होगा बी, रेलवे प्रशासन। अब रेलवे स्टेशनों पर तार वाले नोटिस की, की बात है, जिम्मेदारी की बात है तो रेलवे प्रशासन होगा, बंदरगाह पर जिम्मेदारी की बात है तो बंदरगाह प्राधिकरण होगा, और जहां जहां बात है वहां का कंट्रोलर होगा। अधिनियम के अनुसार किसी प्रतिष्ठान में कार्यरत बच्चों के लिए प्रत्येक अधिभोगी द्वारा बनाए गए रजिस्टर में कौन सी जानकारी दर्ज की जानी चाहिए? यह है प्रत्येक बच्चे का केवल नाम और जन्मतिथि, बी है प्रत्येक बच्चे के केवल काम के घंटे और अवधि, सी है प्रत्येक बच्चे का नाम और जन्मतिथि, काम घंटे और अवधि, काम की प्रकृति और अन्य निर्धारित विवरण, डी है केवल प्रत्येक बच्चे की कार्य के प्रति प्रकृति।
अगर केवल प्रत्येक बच्चे के केवल कार्य की प्रकृति देखेंगे तो कितना काम घंटा करा कैसे पता चलेगा, क्या काम कराया गया वो तो पता चल गया क्योंकि कार्य की प्रकृति बता रहा है, कितना पैसा दिया, क्या काम कराया, इसके बारे में नहीं पता चला ना कितना काम कराया। इसमें है प्रत्येक बच्चे के केवल काम और घंटे, केवल काम और घंटे बता देंगे तो कैसा काम कराए हैं, खतरनाक कराए हैं कि नहीं आसान कराए हैं, इसका पता नहीं चलेगा। प्रत्येक बच्चे का केवल नाम और जन्मतिथि, नाम और जन्मतिथि केवल दर्ज करके छोड़ देंगे तो वही बात है, कौन सा काम कराए हैं, कितना घंटे काम कराए हैं, कितना पैसे दिए पता नहीं। तो सबसे ऑप्शन क्या आएगा सटीक, प्रत्येक बच्चे का नाम और जन्मतिथि, घंटे के काम के घंटे और अवधि, काम की प्रकृति और अन्य निर्धारित विवरण। अन्य निर्धारित विवरण में सब कुछ आ जाएगा। नेक्स्ट है, अधिनियम के अनुसार किसी प्रतिष्ठान में नियोजित बच्चे की उम्र के संबंध में विवादों को हल करने की प्रक्रिया क्या है? ऑप्शन ए है विवाद का समाधान निरीक्षक और कब्जाधारी के बीच मध्यस्थता के माध्यम से किया जाए। बी है बच्चे की उम्र पर कब कब्जेदार का निर्णय मान्य हो। सी है बच्चे की उम्र पर इंस्पेक्टर का निर्णय मान्य होता है। और डी है विवाद को निर्णय के लिए निर्धारित चिकित्सा प्राधिकारी को भेजा जाता है। इसके बारे में धारा दस में दिया गया था, हम लोग पढ़े थे धारा दस में उम्र के संबंध में विवाद, उम्र के संबंध में विवाद, विवाद। और हमने बताया था कि जब हम विवाद ऐसे लिखते हैं तो बार बार ए, ए, पहला बार एक आ रहा है, उसके बाद ये इस प्रकार से जीरो आ रहा है विवाद लिखने पर। तो धारा दस हो गया यहाँ से, यानी कि धारा दस में मिल रहा है। धारा दस में क्या है, उम्र के संबंध में विवाद। तो हल कर विवाद का समाधान निरीक्षक और कब्जाधारी के माध्यम से मध्यस्थता किया जाए। मध्यस्थता करेंगे तो निरीक्षक अपनी बात रखना चाहेगा और कब्जाधारी अपनी बात रखना चाहेगा, तो मध्यस्थता तो उतना उचित नहीं है, ठीक है, लेकिन उतना उचित नहीं है। बच्चे की उम्र पर कब्जे कब्जेदार का निर्णय मान्य होगा। अगर कब्जेदार का निर्णय मान्य होगा तो वो तो चाहे अपने अनुसार बताएगा, जितना चाहेगा उतना बताएगा। बच्चे की उम्र पर इंस्पेक्टर का निर्णय मान्य किया जाए। अगर इंस्पेक्टर का निर्णय मान्य कर, इंस्पेक्टर उसे क्या जानता है कि बच्चे की उम्र क्या है? इंस्पेक्टर हर बच्चे की उम्र तो लिखा नहीं है, उसे क्या पता, उसकी बात बात नहीं मानी जाएगी। तो विवाद को निर्णय के लिए निर्धारित चिकित्सा अधिकारी प्राधिकारी को भेजा जाता है। उसके पास, क्योंकि बच्चा किसी हॉस्पिटल में जहां जन्मा होगा उसके पास वो होगा डेट ऑफ बर्थ अथवा डीएनए फिरने इत्यादि बहुत सारे चेक भी होते हैं, तो उस प्रकार से बताया जा सकता है। नेक्स्ट है, अधिनियम के अनुसार इंस्पेक्टर को नोटिस भेजने की आवश्यकता किन परिस्थितियों में लागू नहीं होती है? ऑप्शन ए है जब प्रतिष्ठान बच्चों को खतरनाक व्यवसाय में नियुक्त करता है। ऑप्शन बी है जब प्रतिष्ठान अधिनियम के प्रारंभ होने के नब्बे दिनों के बाद बच्चों को नियोजित करता है। सी है जब प्रतिष्ठान अधिभोगी के परिवार की सहायता से कोई प्रक्रिया करता है। और डी है जब प्रतिष्ठान एक निजी स्कूल हो।
इंस्पेक्टर को नोटिस, धारा नौ है इंस्पेक्टर को नोटिस, धारा नौ नौ से नोटिस, नौ नोटिस नौ नोटिस, इस प्रकार से। तो धारा नौ है इंस्पेक्टर को नोटिस, हम लोग देखे थे वहां पर। अधिनियम के अनुसार इंस्पेक्टर को नोटिस भेजने की आवश्यकता किन परिस्थितियों में पड़ सकती है? जब प्रतिष्ठान खतरनाक व्यवसाय में नियुक्त हो, जब प्रतिष्ठान बच्चों को खतरनाक व्यवसाय में नियुक्त करता है, जब प्रतिष्ठान अधिभोगी के प्रारंभ होने के नब्बे दिनों के बाद बच्चों को नियोजित करता है, जब प्रतिष्ठान अधिभियोगी के परिवार की सहायता से कोई प्रक्रिया करता है। अगर परिवार की सहायता से कोई प्रक्रिया करता है तो नोटिस देने की आवश्यकता नहीं होगी, नहीं पूछा है ना। यदि किसी व्यक्ति को पॉक्सो अधिनियम के तहत किसी अपराध की आशंका या जानकारी है तो उसे बच्चे सहित किसे जानकारी प्रदान करनी चाहिए? ए है स्थानीय नगर पालिका को, बी बाल कल्याण समिति को, सी विशेष किशोर पुलिस इकाई या स्थानीय पुलिस को, डी पॉक्सो मामलों के लिए नामित विशेष न्यायालय को। इसका आंसर है विशेष किशोर पुलिस इकाई या स्थानीय पुलिस को। वहाँ की जो स्थानीय लोकल गवर्नमेंट लोकल पुलिस होगी अथवा इस इस अधिनियम के लिए जो पॉक्सो के लिए विशेष रूप से अगर नियुक्त की गई कोई पुलिस है तो पुलिस को ही जानकारी देंगे और किसे देंगे। पॉक्सो अधिनियम की धारा उन्नीस के तहत दी गई रिपोर्ट दर्ज करने की क्या आवश्यकता है? ऑप्शन ए है रिपोर्ट पुलिस को मौखिक रूप से बताई जानी चाहिए, बी है साक्ष्य के लिए रिपोर्ट का वीडियो रिकॉर्डिंग की जानी चाहिए, सी है रिपोर्ट को एक प्रविष्टि संख्या दी जानी चाहिए और लिखित रूप में दर्ज किया जाना चाहिए, और डी है रिपोर्ट बाल कल्याण समिति को प्रस्तुत की जानी चाहिए। धारा उन्नीस, धारा उन्नीस पहले ही बता दिया और धारा उन्नीस में पढ़े थे अपराधों की रिपोर्ट, अपराधों की रिपोर्ट, अपराधों की रिपोर्ट धारा उन्नीस में पढ़े थे। इसके लिए आंसर सही होगा सी, रिपोर्ट को एक विशिष्ट प्रविष्टि संख्या दी जानी चाहिए, यानी कि रिपोर्ट नंबर प्राप्त कर लेना चाहिए कि उसका रिपोर्ट नंबर क्या है, रिपोर्ट क्या है तो उसका नंबर क्या है, और लिखित रूप में रिपोर्ट दी जानी चाहिए। किन परिस्थितियों में पाक्सो अधिनियम के तहत किसी मामले में शामिल बच्चे की पहचान मीडिया द्वारा उजागर की जा सकती है? जब भी वे ऐसा करना चाहें। बी है यदि बच्चे का परिवार सहमत हो, सी यदि विशेष न्यायालय बच्चे के हित में इसकी अनुमति देता है, डी केवल तभी बच, जब बच्चा 18 वर्ष से कम हो, 18 वर्ष से अधिक हो, सॉरी कम ना हो।
जब देखें, जब भी वे ऐसा करना चाहे तो बच्चे के करने से तो होगा नहीं। यदि बच्चे का परिवार सहमत हो, क्या पता परिवार पढ़ा लिखा ना हो तो कैसे सहमति से हो जाएगी। केवल तभी बच, जब बच्चा 18 वर्ष से अधिक हो, 18 वर्ष से अधिक हो। ये कुछ लिमिट तक तो सही है, लेकिन इससे सही है यदि विशेष न्यायालय बच्चे के हित में उसकी अनुमति देता है, न्यायालय की बच्चे के हित में अनुमति देता है तो न्यायालय की बात तो मानना पड़ेगा, तो न्यायालय ये ऑप्शन सही हो जाएगा सी, यदि विशेष न्यायालय बच्चे के हित में इस बात की अनुमति देता है। नेक्स्ट है, किन परिस्थितियों में POCSO अधिनियम के तहत किसी मामले में शामिल बच्चे की पहचान मीडिया द्वारा उजागर की जा सकती है? अभी वही रिपीट हो गया, जब न्यायालय किसी बच्चे के हित में अनुमति देगा। नेक्स्ट है, POCSO अधिनियम के अनुसार मीडिया स्टूडियो फोटोग्राफिक सुविधाओं में कर्मचारियों के कृत्य और चूक के लिए कौन जिम्मेदार है? ऑप्शन ए है मामलों में शामिल बच्चा, बी है कर्मचारी, सी है विशेष किशोर पुलिस इकाई, डी है मीडिया स्टूडियो फोटोग्राफिक सुविधाओं का प्रकाशन या मालिक। हम लोग इसके बारे में हम लोगों ने धारा 20 के बारे में पढ़ा था, इसके संबंध में हम लोगों ने धारा 20 पढ़ा था। धारा 20 था रिपोर्ट करने हेतु मीडिया स्टूडियो में फोटोग्राफी, रिपोर्ट करने हेतु मीडिया स्टूडियो और फोटोग्राफी। हमने ऐसा बताया था कि जब मीडिया वाले क्या करते हैं, ऐसे ऐसे लेकर घूमते रहते हैं, ऐसे ऐसे, यानी कि जब ऐसे ऐसे नहीं, यानी कैमरे ऐसे ऐसे लेकर घूमते क्या है कैमरे, तो ऐसे ऐसे क्या हो गया, जीरो हो गया, और ये दो है ना तो टू हो, टू हो गया, तो टू जीरो यानी कि धारा बीस में इसके बारे में वर्णन है। मामले में शामिल बच्चा व्यक्ति, कर्मचारी, विशेष किशोर पुलिस इकाई, मीडिया स्टूडियो फोटोग्राफी या सुविधाओं का प्रकाशक या मालिक वही जिम्मेदार है, जो उसके, उसका प्रकाशन कर रहा है, जो उसका मालिक है वही जिम्मेदार होगा, और कौन होगा? कर्मचारी तो अपना नौकरी कर रहा है बेचारा। POCSO अधिनियम के तहत झूठी शिकायत करने या गलत जानकारी देने पर किसी बच्चे को किन परिस्थितियों में दंडित किया जा सकता है? ऑप्शन ए है शिकायत झूठी होने पर बच्चे को दंडित किया जा सकता है। ऑप्शन बी है जानकारी झूठी होने पर बच्चे को दंडित किया जा सकता है। ऑप्शन सी है किसी बच्चे को झूठी शिकायत करने या गलत जानकारी देने के लिए कभी दंडित नहीं किया जा सकता है। और ऑप्शन डी है किसी भी गलत बयान के लिए बच्चे को दंडित किया जा सकता है। इसके बारे में हमने बताया था धारा 22, दो और दो, बार बार दो आ रहा है ना, हमने बताया था कि दो और दो बार बार दो यानी कि दोनों झूठे हैं, बोलते हैं ना कि दोनों झूठे हैं, पति पत्नी दोनों झूठे हैं, <laughs> दोनों झूठे हैं मतलब कि धारा 22, दो दो मतलब 22, और झूठे मतलब झूठा बयान देना।
झूठी सूचना देना, झूठा रिपोर्ट करना, इसके बारे में सजा के प्रावधान का प्रावधान कहाँ है? धारा 22 में है, ऐसा हम लोगों ने याद करा था। तो और वहाँ हमने ये भी बताया था कि अगर बच्चा कोई झूठी सूचना देता है तो बच्चे को कोई भी सजा नहीं मिलेगी। तो <clears throat> शिकायत, किसी बच्चे को झूठी शिकायत करने या गलत जानकारी देने के लिए कभी भी दंडित नहीं किया जा सकता है। इसका आंसर सही होगा। POCSO अधिनियम की धारा 19 या धारा 20 के तहत किसी अपराध की रिपोर्ट करने या दर्ज करने में विफल रहने पर क्या सजा है? ऑप्शन ए है तीन महीने तक की कैद, बी है छः महीने तक की कैद या जुर्माना या दोनों, सी एक वर्ष तक की कैद और जुर्माना, डी है कोई सजा नहीं है। इसके लिए है बी छः महीने तक की कैद या जुर्माना या दोनों हो सकता है। किसी अपराध की रिपोर्ट करने या दर्ज करने में विफलता रहने पर अगर नहीं दर्ज करता है तो उसको छः महीने तक रख देंगे तो छः महीने में तो ठंडा हो जाएगा, तो कोई दिक्कत होगी नहीं, छः महीने में छटपटाने लगेगा, तो इसलिए छः महीने। धारा बीस क्या है? रिपोर्ट करने हेतु मीडिया, फोटोग्राफी और बाध्यता, स्टूडियो के बाध्यता, अभी हमने बस बताया। धारा उन्नीस है रिपोर्ट, अपराधों की रिपोर्ट करना, और धारा बाईस है झूठी शिकायत या सूचना के लिए सजा। नेक्स्ट है POCSO अधिनियम की धारा 20 के अनुसार यदि भी विशेष किशोर पुलिस इकाई या स्थानीय पुलिस को किसी भी माध्यम से किसी बच्चे से जुड़ी यौन शोषण सामग्री मिलती है तो उन्हें जानकारी प्रदान करने के लिए कौन बाध्य है? ए है केवल बच्चे के माता पिता या अभिभावक, बी है मीडिया, होटल और लॉज के कार्मिक, सी है पड़ोस का कोई भी व्यक्ति, और डी है बच्चे के स्कूल में शिक्षक। वैसे तो सभी बाध्य हैं, सभी को जानकारी देनी चाहिए, लेकिन सबसे अच्छा उपयुक्त विकल्प होगा मीडिया, होटल और लॉज के कार्मिक, मीडिया, होटल और लॉज के कार्मिक जो भी हैं, जहां भी बच्चा रहता है, मतलब जहां उस समय बच्चा हो। धारा 19 के तहत किसी बच्चे द्वारा दी गई रिपोर्ट को कैसे दर्ज किया जाना चाहिए? ए है इसे बच्चे की पसंद की भाषा में रिकॉर्ड किया जाना चाहिए, बी है इसे पुलिस अधिकारी की पसंदीदा भाषा में दर्ज किया जाना चाहिए, सी है इसे सरल भाषा में रिकॉर्ड किया जाना चाहिए ताकि बच्चा इसकी सामग्री को समझ सके, और डी है इसे तभी रिकॉर्ड किया जाना चाहिए जब बच्चा जिद करे।
धारा उन्नीस है अपराधों की रिपोर्ट रिकॉर्ड। अपराधों की रिपोर्ट अभी हमने दिखाया, अभी देखा था। इसके लिए कौन सा ऑप्शन सही होगा? इसके लिए सबसे विकल्प सही बेटर होगा सी। इसे सरल भाषा में रिकॉर्ड किया जाना चाहिए ताकि बच्चा इसकी सामग्री को समझ सके। बच्चा के साथ ही दुर्व्यवहार हुआ है और उस सामग्री को बच्चा ही नहीं समझ पाएगा तो फिर क्या मतलब है उसका रिकॉर्ड करने का? तो फिर तो आप कुछ भी लिख रहे हैं, बच्चा को कुछ पता नहीं, आप अपने अनुसार लिखते जाएंगे। इसे तभी रिकॉर्ड किया जाना चाहिए बच्चा बच्चा जिद करे, जिद तो कभी भी किया जा सकता है, <laughs> जिद जिद करने से कुछ मिलता था नहीं। वह वह समय सीमा क्या है जिसके भीतर विशेष किशोर पुलिस इकाइयां स्थानीय पुलिस को एक बच्चे को देखभाल और सुरक्षा प्रदान करनी चाहिए यदि वे संतुष्ट है कि बच्चे को इसकी आवश्यकता है। ऑप्शन ए है रिपोर्ट प्राप्त होने के 48 घंटे के भीतर, बी है रिपोर्ट प्राप्त होने के सात दिनों के भीतर, सी है रिपोर्ट प्राप्त होने के 24 घंटे के भीतर और डी है रिपोर्ट प्राप्त होने के 30 दिनों के भीतर। 30 दिनों तो नहीं हो सकता है, 30 दिनों तक इंतजार करेंगे तब तक बच्चे के साथ पता ना क्या क्या हो जाए। सात दिनों भी इंतजार नहीं कर सकते, इतना बड़ा दिन है। 48 घंटा कुछ हद तक ठीक लगता है, लेकिन 48 घंटा भी नहीं है। सही आंसर होगा 24 घंटे, 24 घंटे के भीतर। नेक्स्ट है, यदि किसी व्यक्ति को POCSO अधिनियम के तहत किसी अपराध की आशंका या जानकारी है तो उसे बच्चे सहित किसे जानकारी प्रदान करनी चाहिए? यह है स्थानीय नगर पालिका प्राधिकरण, बी बाल कल्याण समिति, सी है विशेष किशोर पुलिस या स्थानीय पुलिस, डी है POCSO मामलों के लिए नामित कोई न्यायालय। अभी हमने बताया पीछे आ गया ऐसा आया था ऐसा क्वेश्चन एक बार और, विशेष किशोर पुलिस या स्थानीय पुलिस, स्थानीय पुलिस को उसकी जानकारी देंगे या उसके लिए कोई भी विशेष प्रकार की पुलिस अगर नियुक्त की गई है तो उसको जानकारी देंगे। नेक्स्ट उन्नीस सौ छप्पन में महिलाओं और लड़कियों के अनैतिक व्यापार का दमन अधिनियम के अधिनियमित नियमन का प्राधिक प्राथमिक कारण क्या था? प्राथमिक कारण ऑप्शन ए है भारत में मनोरंजन उद्योग को विनियमित करना, बी है लैंगिक समानता को बढ़ावा देना, सी है अनैतिक तस्करी की रोकथाम पर अंतर्राष्ट्रीय सम्मेलन का अनुपालन करना और डी है बाल श्रम के मुद्दों का समाधान करना। महिलाओं और लड़कियों के लिए के लिए अनैतिक तस्करी और रोकथाम पर अंतर्राष्ट्रीय सम्मेलन का अनुपालन करना, ये इसका आंसर होगा। नेक्स्ट है 2014 में जोड़ा गया भारत में कौन सा संवैधानिक प्रावधान किशोर विशेष रूप से मानव तस्करी और जबरन श्रम से के संबंधित रूपों को प्रतिबंधित करता है? अनुच्छेद 19, अनुच्छेद इक्कीस, अनुच्छेद 23 और अनुच्छेद 29। अनुच्छेद 19, संविधान का अनुच्छेद 19 क्या कहता है?
कई प्रकार की स्वतंत्रता देता है, बोलने की, कहीं भी आवास करने की, कहीं भी आने जाने की, भारत में कहीं भ्रमण करने की इत्यादि छह प्रकार की स्वतंत्रता देता है। अनुच्छेद इक्कीस क्या आता है? जीवन और व्यक्तिगत स्वतंत्रता है, प्राण एवं दैहिक स्वतंत्रता भी इसे बोलते हैं। अनुच्छेद तेईस है, किसी व्यक्ति को, अनुच्छेद तेईस है, किसी व्यक्ति को कान खा, किसी व्यक्ति को का अवैध तस्करी यानी कि किसी प्रकार से शोषण से बचाने वाला अनुच्छेद क्या होगा? उन सॉरी तेईस होगा, तो अनुच्छेद तेईस है। उनतीस तो धार्मिक स्वतंत्रता वाला है। चौंतीस है, अनैतिक व्यापार निवारण अधिनियम आईटीपी अधिनियम का मुख्य उद्देश्य क्या है? यह है भारत में वित्तीय क्षेत्र का विनियमन, बी जबरन श्रम और मानव तस्करी की रोकथाम, सी है भारत में पर्यटन को बढ़ावा देना और डी है बौद्धिक संपदा अधिकारों का संरक्षण। सही आंसर है बी, जबरन श्रम और मानव तस्करी की रोकथाम। अनैतिक व्यापार निवारण अधिनियम, इसका मुख्य उद्देश्य तो यही होगा कि जबरन श्रम न किया जाए किसी से और मानव तस्करी को रोका जा सके, मानव तस्करी न हो पाए। उन्नीस सौ छियासी में अनैतिक व्यापार निवारण अधिनियम आईटीपी अधिनियम में क्या महत्वपूर्ण परिवर्तन किया गया है? ये है अधिनियम को केवल लड़कियों, महिलाओं और लड़कियों पर लागू करने के लिए विस्तारित किया गया है। बी है अधिनियम को पुरुषों और महिलाओं दोनों पर लागू करने हेतु लिंग तटस्थता बनाया गया है। सी है अधिनियम निरस्त कर दिया गया है और डी है यह अधिनियम केवल भारत के विशिष्ट क्षेत्रों तक ही लागू है। सही आंसर होगा बी, अधिनियम को पुरुषों और महिलाओं दोनों पर लागू करने हेतु लिंग तटस्थ यानी कि जेंडर न्यूट्रल बनाया गया है, यानी कि पुरुषों पर भी लागू हो जाए और महिलाओं पर तो हो हुई। उन्नीस सौ छप्पन में महिलाओं और लड़कियों के लिए नैतिक व्यापार का दमन अधिनियम सीता, ये अधिनियमन का प्राथमिक कारण क्या है? ये है, पीछे आ चुका है, दोबारा आ गया। इसका सही आंसर सी होगा, अनैतिक तस्करी की रोकथाम पर अंतर्राष्ट्रीय सम्मेलन का अनुपालन करना। निम्नलिखित में से किस कार्य के लिए निर्दिष्ट कानून के तहत चौदह साल की कैद की सजा हो सकती है? चौदह साल की कैद किसमें हो सकती है? किसी व्यक्ति को उनकी सहमति से वेश्यावृत्ति के लिए प्राप्त करना, किसी व्यक्ति को वेश्यालय में जाने के लिए प्रेरित करना, और डी है किसी व्यक्ति को उसकी इच्छा के विरुद्ध वेश्यावृत्ति के लिए ले जाना, और डी है किसी व्यक्ति को उनकी सहमति से वेश्यावृत्ति के लिए भर्ती करना।
किसी व्यक्ति को उसकी इच्छा के विरुद्ध वेश्यावृत्ति के लिए ले जाना, यानी कि एक प्रकार की तस्करी है, इसके लिए चौदह साल की सजा है। अधिनियम के अनुसार किन परिस्थितियों में यह माना जाता है कि कोई व्यक्ति जानबूझकर परिसर को वेश्यालय के रूप में उपयोग करने की अनुमति देता है? यह है, यदि किसी समाचार पत्र में वेश्यावृत्ति के लिए परिसर का उपयोग किए जाने की कोई रिपोर्ट है। बी है, यदि व्यक्ति परिसर का किराएदार, पट्टेदार, अधिभोगी या प्राधिकारी है। सी है, यदि व्यक्ति जिस क्षेत्र में रहता है उस क्षेत्र में वेश्यावृत्ति के लिए उपयोग किए जा रहे परिसर के बारे में किसी समाचार पत्र में रिपोर्ट प्रकाशित की जाती है, या यदि उस व्यक्ति को तलाशी के दौरान मिली चीजों की सूची की एक प्रति दी जाती है। डी है, यदि व्यक्ति परिसर का मालिक, पट्टादाता या मकान मालिक है। क्या है? चलें, सी है, यदि व्यक्ति जिस क्षेत्र में रहता है उस क्षेत्र में वेश्यावृत्ति के लिए उपयोग किए जा रहे परिसर के बारे में किसी समाचार पत्र में रिपोर्ट प्रकाशित की जाती है, या यदि उस व्यक्ति को तलाशी के दौरान मिली चीजों की एक प्रति प्राप्त कराई जाती है। अधिनियम के अनुसार प्रथम दोष सिद्धि पर परिसर को वेश्यालय के रूप में उपयोग करने की अनुमति देने पर क्या सजा है? ये है छह महीने से अधिक की अवधि के लिए कारावास, बी है अधिकतम एक वर्ष की कैद साथ में दो हजार रुपये तक का कारावास, सी है कम से कम दो वर्ष की कठोर कारावास साथ ही दो हजार रुपये तक का जुर्माना, और डी है कम से कम तीन साल की कठोर कारावास साथ ही पाँच हजार रुपये तक का जुर्माना। सही आंसर होगा बी, अधिकतम एक वर्ष तक कारावास दे दो, क्योंकि पहली बार दोष पहली बार दोष सिद्ध हुआ है ना, पहली बार इसने किया है तो एक वर्ष तक की कारावास साथ में दो हजार रुपये तक का जुर्माना भी किया जा सकता है। अधिनियम के अनुसार पहली बार दोष सिद्धि पाए जाने पर, वहीं आ गया फिर दोबारा। अधिनियम के अनुसार दूसरा है, पहली बार दोष सिद्धि ठहराए जाने पर वेश्यालय रखने या उसका प्रबंध करने के लिए क्या सजा है? ए है कम से कम एक वर्ष की अवधि के लिए कठोर कारावास, बी है कम से कम दो साल की कठोर कारावास और जिसे तीन साल तक बढ़ाया जा सकता है, साथ ही दस हजार रुपये तक का जुर्माना लगाया जा सकता है। सी है तीन साल से कम की अवधि के लिए कठोर कारावास और जिसे सात साल तक बढ़ाया जा सकता है, साथ ही दो लाख रुपए तक का जुर्माना भी लगाया जा सकता है। डी है कम से कम छह महीने की अवधि के लिए कठोर कारावास। बी है कम से कम दो साल की कठोर कारावास और जिसे तीन साल तक बढ़ाया जा सकता है, साथ ही दस हजार रुपए तक का जुर्माना भी लगाया जा सकता है इन पर, कि क्योंकि ये वेश्यालय रखने या उसका प्रबंध करने के लिए जिम्मेदार हैं।
तो वेश्यालय के प्रबंध करने के लिए जिम्मेदार है तो कम से कम दो साल तो वेश्यालय के लिए क्या है, दो लोग आपस में संतुष्टि प्राप्त करते हैं, ए, ए, एक महिला एक पुरुष, दो लोग संतुष्टि प्राप्त करते हैं तो दो साल की सजा हो जाएगी। अधिनियम में किसे विशेष पुलिस अधिकारी माना गया है? ये है साइबर अपराधों में विशेष प्रशिक्षण वाला एक पुलिस अधिकारी, बी है विशेष जांच के लिए केंद्र सरकार द्वारा नियुक्त एक पुलिस अधिकारी, सी है इस अधिनियम के प्रयोजन के लिए एक निर्दिष्ट क्षेत्र के भीतर पुलिस कर्तव्यों के प्रभारी होने के लिए राज्य सरकार द्वारा नियुक्त एक पुलिस अधिकारी, डी है राजनयिक सुरक्षा संभालने के लिए नियुक्त एक पुलिस अधिकारी। इस अधिनियम के प्रयोजन के लिए एक निर्दिष्ट क्षेत्र के भीतर पुलिस कर्तव्यों के होने के लिए राज्य सरकार द्वारा नियुक्त एक पुलिस अधिकारी। हमने बताया, कई बार बता चुका, पीछे कई बार क्वेश्चन आ चुका कि या तो लोकल गवर्नमेंट होगी या तो उसके लिए कोई नियुक्त पुलिस होगी। तो लोकल गवर्नमेंट किसकी होती है? राज्य सरकार की ही होती है। सॉरी, लोकल गवर्नमेंट बोल दी, लोकल पुलिस। अधिनियम में सार्वजनिक स्थान शब्द का क्या अर्थ है? ये है सरकार द्वारा उपयोग के लिए इच्छित स्थान, बी है विशेष रूप से निजी उपयोग के लिए स्थान, सी है कोई भी स्थान तो जनता के उपयोग के लिए या उसकी पहुंच में हो, डी है धार्मिक पूजा के लिए बनाया गया स्थान। सही आंसर होगा सी, कोई भी स्थान जो जनता के उपयोग के लिए हो और जनता की पहुंच में हो उसे सार्वजनिक स्थान बोलेंगे। अधिनियम में सुरक्षात्मक गृह की, की परिभाषा क्या है? यह है बुजुर्ग व्यक्तियों के लिए संस्था, बी है विचाराधीन कैदियों के लिए आश्रय सहित देखभाल और सुरक्षा की आवश्यकता वाले व्यक्तियों के लिए एक संस्था, सी है अनाथ बच्चों के लिए एक संस्था और डी है चिकित्सा उपचार के लिए एक संस्था। ये तो अस्पताल है, ये अनाथालय है, और ये बुजुर्ग जहाँ रहते हैं उन्हें क्या बोलते हैं मुझे याद नहीं आ रहा इस वक्त। सही आंसर होगा बी, विचाराधीन कैदियों के लिए आश्रय सहित, विचाराधीन कैदियों के लिए आश्रय देखभाल और सुरक्षा की आवश्यकता वाले व्यक्तियों के लिए एक संस्था को ही सुरक्षात्मक गृह माना जाएगा और सुरक्षात्मक गृह से परिभाषित किया जाएगा। अधिनियम में वेश्यावृत्ति को कैसे परिभाषित किया गया है? ये क्या है? केवल व्यावसायिक उद्देश्य के लिए व्यक्तियों का यौन शोषण, बी केवल पैसे के बदले व्यक्तियों का यौन शोषण, सी है व्यवसायिक उद्देश्यों के लिए या पैसे या किसी अन्य प्रकार के प्रतिफल के लिए व्यक्तियों का यौन शोषण या दुरुपयोग, डी है व्यक्तिगत संतुष्टि के लिए व्यक्तियों का यौन शोषण या दुरुपयोग। कैसे परिभाषित किया गया है? व्यक्तिगत संतुष्टि के लिए व्यक्तियों का यौन शोषण या दुरुपयोग करेंगे तो व्यक्तिगत संतुष्टि तो हर जगह होगी, तो सबको फिर घोषित करना पड़ जाएगा। ए बी है केवल पैसे के लिए के बदले, पैसे के बदले अगर पैसा नहीं लेगा तो क्या करेगा, सोना ले लेगा, उसमें क्या दिक्कत है, गहने बनवा लेगा, झुमका बनवा लेगा। <laughs> ए है केवल व्यवसायिक उद्देश्यों के लिए व्यक्तियों का यौन शोषण, केवल व्यवसायिक या पर्सनल उद्देश्य के लिए भी तो हो सकता है। तो सही ऑप्शन होगा सी, व्यवसायिक उद्देश्यों के लिए या पैसे के लिए या किसी अन्य प्रकार के प्रतिफल के लिए, किसी अन्य प्रकार के लाभ के लिए व्यक्तियों का यौन शोषण या दुरुपयोग। अधिनियम में निर्धारित शब्द क्या है? ए परंपरा द्वारा स्थापित, बी संविधान द्वारा अनिवार्य, सी राज्य सरकार द्वारा निर्दिष्ट, डी जैसा कि इस अधिनियम के तहत बनाए गए हैं नियमों द्वारा परिभाषित किया गया है। बताएं, सही आंसर होगा, आपको पता है, जैसा कि इस अधिनियम के तहत बनाए गए नियमों द्वारा परिभाषित किया गया है, तो निर्धारित का मतलब यही होगा। इस अधिनियम के द्वारा परिभाषित किया गया तभी तो उसका परिभाषा टू में रखा जाता है। अधिनियम में सुरक्षात्मक संस्था की क्या परिभाषा है? सुरक्षा की आवश्यकता वाले व्यक्तियों के लिए एक संस्था जिसमें विचाराधीन कैदियों के लिए आश्रय शामिल है, अभी आया था, रिपीट हुआ है। अधिनियम में बच्चे को कैसे परिभाषित किया गया है? ये है एक व्यक्ति जिसने 16 वर्ष की आयु पूरी नहीं की है, बी एक व्यक्ति जिसने 18 वर्ष की आयु पूरी नहीं की है, सी है एक व्यक्ति जिसने 21 वर्ष की आयु पूरी नहीं की है, और डी है एक व्यक्ति जिसने 12 वर्ष की आयु पूरी नहीं की है। सही होगा एक व्यक्ति जिसने 12 वर्ष की आयु पूरी नहीं की है। सॉरी 12 आ गया यहाँ पर, 18 होगा, 12 तो कहीं होता नहीं है ना, 14 वो तो होता है, 14 तो कहाँ तो होता भी है, लेकिन 12 कहाँ होता है, 12 कहीं नहीं होता है, तो 18 वर्ष। अधिनियम में परिभाषित अनुसार वेश्यालय शब्द में क्या शामिल है? ए है केवल घरों का उपयोग यौन शोषण के लिए किया जाना, बी है किसी अन्य व्यक्ति के लाभ या वेश्याओं के पारस्परिक लाभ के लिए यौन शोषण या दुर्व्यवहार के लिए उपयोग किए जाने वाले घर, कमरे, वाहन या संस्था, सी है केवल व्यावसायिक प्रतिष्ठान वेश्यावृत्ति में शामिल, और डी है <clears throat> केवल यौन शोषण के लिए उपयोग किए जाने वाले कमरे। अगर केवल यौन शोषण के लिए उपयोग कम किए जाने कमरे की बात करेंगे तो कोई बात नहीं, जंगल में लेके चला जाएगा, इसमें क्या समस्या है। सी केवल व्यावसायिक प्रतिष्ठान के वेश्यावृत्ति में शामिल की बात करेंगे तो कोई बात नहीं, अपने घर पे लेके चला जाएगा, इसमें भी कोई समस्या नहीं है। एक ही अगर बात करेंगे केवल घरों का उपयोग यौन शोषण के लिए किया जाना, तो घर पे नहीं तो ऑफिस में बुला लेगा जहाँ काम करता है। तो क्या होगा, ऐसा ऑप्शन चुने जहाँ सभी कुछ शामिल हो, यानी कि किसी अन्य व्यक्ति के लाभ या वेश्याओं के पारस्परिक लाभ, कोई भी किसी प्रकार का लाभ हो, चाहे वो किसी प्रकार से लाभ हो, पैसे के रूप में लाभ हो या अन्य किसी डायरेक्ट अथवा इनडायरेक्ट लाभ हो, इसके लिए यौन शोषण या दुर्व्यवहार के लिए उपयोग किए जाने वाले घर, कमरे, वाहन या कोई भी स्थान, सीधा सा स्थान में सब आ जाएंगे।
2014 में जोड़ा गया भारत में कौन सा संवैधानिक प्रावधान विशेष रूप से मानव तस्करी और जबरन श्रम के संबंधित रूपों को प्रतिबंधित करता है? ए अनुच्छेद उन्नीस, बी अनुच्छेद इक्कीस, सी अनुच्छेद तेईस और डी अनुच्छेद उनतीस। सी है अनुच्छेद तेईस, अभी पीछे आ चुका है क्वेश्चन, बता चुका हूं मैं, इसको डिस्क्राइब कर चुका हूं। अनैतिक व्यापार निवारण अधिनियम का मुख्य उद्देश्य क्या है? भारत में वित्तीय क्षेत्र का विनियमन, बी है जबरन श्रम और मानव तस्करी की रोकथाम, सी है भारत में पर्यटन को बढ़ावा देना, डी है बौद्धिक संपदा अधिकारों का संरक्षण। अनैतिक व्यापार अधिनियम है, अनैतिक व्यापार अधिनियम तो पर्यटन को बढ़ावा तो देगा नहीं, पर्यटन से इसका क्या लेना देना है। बौद्धिक संपदा अधिकारों का संरक्षण, बौद्धिक संपदा से कोई फर्क नहीं पड़ता इसमें। भारत में वित्तीय क्षेत्र का विनियमन, पैसे रुपये वित्तीय क्षेत्र से इसका क्या मतलब है? तो जबरन श्रम और मानव तस्करी की रोकथाम। उन्नीस सौ छियासी में अनैतिक व्यापार निवारण अधिनियम में क्या महत्वपूर्ण परिवर्तन किया गया है? ए है अधिनियम को केवल महिलाओं और लड़कियों पर लागू करने के लिए विस्तारित किया गया है। बी अधिनियम को पुरुषों और महिलाओं पर लागू करते हुए लिंग तटस्थता बनाया गया है, जेंडर न्यूट्रल बनाया गया है, ताकि लड़कियों और लड़कों पर दोनों पर लागू हो। पीछे एक बार आ चुका है, ऐसे बार बार रिपीट हो जा रहा है। निम्नलिखित में से कौन सा कार्य निर्दिष्ट कानून के तहत व्यक्तियों की तस्करी का अपराध है? व्यक्तियों की तस्करी का अपराध, किसी व्यक्ति को आर्थिक लाभ देकर वेश्यावृत्ति के लिए भर्ती करना। बी है किसी व्यक्ति को उसकी सहमति से वेश्यावृत्ति के लिए ले जाना। डी है किसी व्यक्ति को वेश्यावृत्ति में शामिल होने के लिए धोखा देना। और डी है बल प्रयोग करके वेश्यावृत्ति के लिए किसी व्यक्ति का अपहरण करना। वैसे तो सब गलत है, सभी अपराध हैं, चारों ऑप्शन अपराध ही हैं, लेकिन निर्दिष्ट कानून के तहत व्यक्तियों की तस्करी, व्यक्तियों की तस्करी की बात है तो डी होगा, यानी कि तस्करी में क्या होगा? बलपूर्वक, यानी कि बल प्रयोग करके वेश्यावृत्ति के लिए किसी व्यक्ति का अपहरण करना। निर्दिष्ट कानून की धारा 16 के अनुसार किसी पुलिस अधिकारी को वेश्यालय में प्रवेश करने और वेश्यावृत्ति में शामिल व्यक्ति को आगे की कार्रवाई के लिए हटाने का निर्देश देने का अधिकार किसके पास है? पुलिस प्रमुख के पास, राज्य सरकार के पास, एक मजिस्ट्रेट जो उपनिरीक्षक के पद से नीचे ना हो, और डी है विशेष पुलिस अधिकारी।
तो इसका सही आंसर होगा कि मजिस्ट्रेट होगा। इसके लिए मजिस्ट्रेट होता है जो उपनिरीक्षक पद से नीचे ना हो। निर्दिष्ट कानून की धारा पंद्रह के अनुसार किन परिस्थितियों में एक विशेष पुलिस अधिकारी या तस्करी पुलिस अधिकारी बिना वारंट के, बिना वारंट के परिसर में प्रवेश कर सकता है और तलाशी ले सकता है। ऑप्शन ए है, यदि उन्हें किसी आपराधिक गतिविधि का संदेह है। बी है, यदि उन्हें विश्वास है कि कोई अवैध पदार्थ मौजूद है। सी है, यदि उनके पास यह मानने का उचित आधार है कि इस अधिनियम के तहत कोई अपराध किया जा रहा है और वारंट के साथ तलाशी लेने से अनुचित देरी होगी। डी है, यदि उन्हें जनता के किसी सदस्य से शिकायत प्राप्त होती है। तो बताएँ, यदि उसके जनता से किसी सदस्य से शिकायत प्राप्त करते होती है तो इस प्रकार की शिकायत तो कभी भी कोई आरोप लगा सकता है। नहीं भी शिकायत हुई तो बोलेगा शिकायत हुई है। यदि उन्हें विश्वास है कि कोई अवैध कार्य है, ये कुछ हद तक ठीक है, ये कुछ हद तक ठीक है कि उन्हें विश्वास है कि कोई अवैध कार्य यहाँ हो रहा है। लेकिन यदि उन्हें किसी आपराधिक गतिविधि का संदेह है, आपराधिक गतिविधि का संदेह यह भी कुछ हद तक ठीक है, ये ये तो बिल्कुल सही नहीं है, लेकिन ये दोनों सही हैं। लेकिन इससे ज़्यादा सही ये है, यदि उनके पास यह मानने का उचित आधार है कि इस अधिनियम के तहत कोई अपराध किया जा रहा है और वारंट के साथ तलाशी से अनुचित देरी होगी, अगर वारंट के साथ तलाशी करेंगे, वारंट फ्रंट लेकर आएंगे, तब तक तो काम निपट जाएगा, तो इसलिए अभी छापा मार लेना जरूरी है। कौन सी परिस्थितियां किसी अदालत को निर्दिष्ट कानून की धारा दस ए के तहत एक महिला अपराधी को सुरक्षात्मक संस्था में हिरासत में रखने का आदेश पारित करने की अनुमति देता है? ए है, यदि अपराधी को अहिंसक अपराध का दोषी पाया जाता है। बी है, यदि अपराधी की मानसिक स्थिति स्थिर है। डी है, यदि अपराधी को उसके चरित्र और परिस्थितियों के आधार पर सुधारना समीचीन है। और डी है, यदि अपराधी किशोर है। सही आंसर होगा सी, यदि अपराधी उसके चरित्र और परिस्थितियों के आधार पर सुधारना समीचीन है तो दस के तहत, दस ए के तहत एक महिला अपराधी को सुधार सुरक्षात्मक संस्था में हिरासत में लिया जाएगा। वहां पुलिस जब पीछे डंडन लाल, पीछे के नगाड़े लाल करेगी तो उनको सही। निर्दिष्ट कानून के अनुसार किन परिस्थितियों में होटल के व्यवसाय चलाने का लाइसेंस निलंबित या रद्द किया जा सकता है? होटल का व्यवसाय चलाने का, अगर आप ओयो में जाते हैं या कहीं भी, तो उस प्रकार की बातें। ऑप्शन ए है, यदि होटल में वेश्यावृत्ति चलती है, सही है, ये भी गलत है, इस पर भी एक्शन लिया जा, जाना चाहिए और जाता भी है, जाना चाहिए क्या। बी है, यदि होटल में किसी बच्चे का संबंध के संबंध में कोई अपराध किया गया हो, ये भी सही है। डी है, यदि होटल मालिक को वेश्यावृत्ति की अनुमति देने का दोषी पाया जाता है, ये भी सही है। डी है, यदि होटल मालिक जुर्माना देने में विफल रहता है, जुर्माना देने में विफल ये तो बिल्कुल गलत है। जुर्माना और और सजा तो कोर्ट निर्धारित करेगा ना, वो तो इसके लिए तो कोर्ट है। तो ये गलत है, बाकी सब सही है, लेकिन सबसे सही क्या होगा? बच्चे के संबंध में। अगर बच्चे के संबंध में है तो बिल्कुल बख्शा नहीं जाएगा, क्योंकि आज के बच्चे ही कल के भविष्य हैं, तो बच्चे के संबंध में कुछ भी गलत नहीं होना चाहिए। निर्दिष्ट कानून के अनुसार उस व्यक्ति के लिए क्या सजा है जो जानबूझकर वेश्याओं को अपने व्यापार के उद्देश्य से सार्वजनिक स्थान पर रहने या रहने की अनुमति देता है? छह महीने तक की कैद, बी है दो सौ रुपये तक का जुर्माना, सी है कारावास और जुर्माना दोनों, डी है कम से कम तीन महीने के लिए व्यवसाय लाइसेंस का निलंबन। कारावास और जुर्माना दोनों हो सकता है इनके लिए। नेक्स्ट है निर्दिष्ट कानून के अनुसार सार्वजनिक धार्मिक पूजा स्थल, शैक्षणिक संस्थान, होटल, अस्पताल, नर्सिंग होम नर्सिंग होम के 200 मीटर के भीतर। दरअसल 200 मीटर रिस्ट्रिक्टेड एरिया होता है, जो कोई भी संस्था मतलब कि संवेदनशील संस्था हो, जैसे कोर्ट हो, नर्सिंग होम हो, हॉस्पिटल हो इत्यादि, वो 200 उसके आसपास 200 मीटर का रिस्ट्रिक्टेड एरिया होता है। परिसर के भीतर में वेश्यावृत्ति करने के लिए अधिकतम सजा क्या है? ए है एक महीने की कैद, बी है तीन महीने की कैद, सी है छः महीने की कैद, एक एक वर्ष का कारावास, बी है तीन महीने की कैद। अगर आप परिसर के बाहर भी हैं लेकिन 200 मीटर के अंदर हैं तो भी इसी में आएगा। जैसे मैंने बताया कि 200 मीटर तक रिस्ट्रिक्टेड एरिया होता है, इसीलिए न्यायालयों के बाहर लिखा होता है प्रेशर हॉर्न का प्रयोग न करें, क्योंकि आप 200 मीटर के अंदर हैं। निर्दिष्ट कानून के अनुसार किन परिस्थितियों में यह अनुमान लगाया जा सकता है कि कोई व्यक्ति अपने वैध जीवन साथी के अलावा किसी अन्य के साथ यौन संबंध बनाने के लिए किसी अन्य व्यक्ति को वेश्यालय या परिसर में हिरासत में ले रहा है? ए है यदि व्यक्ति के पास वैध विवाह प्रमाण पत्र है। बी है यदि व्यक्ति बंदी के खिलाफ कानूनी कार्रवाई की धमकी देता है। सी है यदि व्यक्ति बंदी की संपत्ति को रोक लेता है या उसकी संपत्ति लेने के लिए कानूनी कार्रवाई की धमकी देता है। और डी है यदि व्यक्ति और बंदी खून से संबंधित है। खून से संबंधित का क्या मतलब हुआ? खून से संबंधित का कोई फर्क नहीं पड़ता है। यदि व्यक्ति बंदी की संपत्ति को रोक लेता है और संपत्ति लेने के लिए कानूनी कार्रवाई की धमकी देता है, यानी कि ब्लैकमेलिंग करता है।
नेक्स्ट है, निर्दिष्ट कानून के तहत यदि कोई व्यक्ति वेश्यालय में बच्चे के साथ पाया जाता है तो क्या अनुमान लगाया जाएगा जब तक कि अन्यथा साबित न हो? अन्यथा जब तक साबित न हो तब तक अनुमान ये लगाया जाएगा, क्या लगाया जाएगा? ए ऑप्शन ए है, व्यक्ति सहमति से गतिविधियों में लगा हुआ है। बी, व्यक्ति तस्करी का शिकार है। डी है, व्यक्ति ने उपधारा एक के तहत अपराध किया है। और डी है, वह व्यक्ति वेश्यालय का मालिक है। इसके लिए धारा चौदह ए हमने बताया था, धारा चौदह ए, धारा चौदह में दंड है और धारा चौदह में था अपराधों का संज्ञेय होना, अपराधों का संज्ञेय होना, ऐसा हम लोग पढ़े थे धारा चौदह ए के लिए। और धारा चौदह में दंड की परिभाषा थी। इसके लिए निर्दिष्ट कानून के तहत यदि कोई व्यक्ति वेश्यालय में बच्चे के साथ पाया जाता है तो क्या अनुमान लगाया जाएगा जब तक कि अन्यथा साबित न हो? अनुमान यही लगाया जाएगा, क्या लगा? यदि व्यक्ति सहमति से गतिविधि में लगता है, अरे भाई सहमति से लगोगे तो बच्चा ही मिला है क्या सहमति के लिए, बड़े नहीं मिले। व्यक्ति तस्करी का शिकार है, तस्करी तो बलपूर्वक ले जाएगा तो शिकार कहलाएगा, लेटा हुआ है इसका मतलब बलपूर्वक नहीं लेटा हुआ है। वह व्यक्ति वेश्यालय का मालिक है, ये कैसे पता चलेगा कि वहाँ का मालिक है कि कर्मचारी है कि कस्टमर है, कैसे पता चलेगा? तो ऑप्शन डी है, इस व्यक्ति ने उपधारा फर्स्ट के तहत अपराध किया है। निर्दिष्ट कानून के अनुसार किसी बच्चे को परिसर में इस इरादे से हिरासत में लेने के लिए कारावास की न्यूनतम अवधि क्या है कि वह किसी ऐसे व्यक्ति के साथ यौन संबंध बना सकता है जो उसका जीवन साथी नहीं है। ऑप्शन ए सात वर्ष, बी दस वर्ष, सी आजीवन कारावास या डी पाँच वर्ष। सात वर्ष तक इसके कारावास हो सकती है। निर्दिष्ट कानून की धारा 21 के अनुसार सुरक्षात्मक घरों और सुरक्षात्मक संस्थानों स्थापना और रखरखाव का अधिकार किसके पास है? ऑप्शन ए है कोई भी व्यक्ति या संगठन, बी है राज्य सरकार, सी केंद्र सरकार और डी स्थानीय नगर पालिका। सही आंसर होगा बी राज्य सरकार। हमने बताया कि उसके लिए पुलिस यानी कि लोकल पुलिस अथवा उसके लिए प्राधिकृत पुलिस, तो पुलिस किसकी होती है? राज्य सरकार की होती है, तो राज्य सरकार इसके लिए जिम्मेदार है। बाल अधिकार संरक्षण आयोग अधिनियम 2005 की धारा चौदह एक के अनुसार धारा की धारा एक के खंड जे में संदर्भित किसी मामले की जांच करते समय आयोग के पास क्या शक्तियां हैं? आयोग के पास क्या शक्तियां हैं? ये कोई जरूरत नहीं। ये है केवल बुल, केवल बुलाने और उपस्थिति लागू करने की सीमित शक्तियां। बी है केवल गवाहों की जांच के लिए कमीशन जारी करने की शक्तियां। सी है सिविल प्रक्रिया संहिता उन्नीस सौ आठ के तहत मुकदमे की सुनवाई करने वाली सिविल अदालत के समान शक्तियां। और डी है अभियुक्त के विरुद्ध शिकायत सुनने की शक्तियां।
सी, सिविल प्रक्रिया संहिता 1908 के तहत मुकदमे की सुनवाई करने वाली सिविल अदालत की समान शक्तियां, यानी कि सिविल कोर्ट की सारी शक्तियां उनके पास होती है। बाल अधिकार संरक्षण आयोग के पास सिविल कोर्ट की सारी शक्तियां होती है। दो प्रकार के कोर्ट होते हैं ना, सिविल कोर्ट और क्रिमिनल कोर्ट, यहाँ नहीं बताएंगे, आपको पता भी होगा। तो सिविल क्रिमिनल कोर्ट को छोड़कर सिविल कोर्ट की जितनी भी शक्तियां होती है, सम्मन जारी करने का अधिकार, बुलाने का अधिकार, या <clears throat> इस प्रकार की कोई भी शक्ति है जो सिविल कोर्ट की शक्तियां होती हैं, वो इन आयोग के पास ऑटोमेटिक आ जाती है, स्वतः आ जाती है। बाल अधिकार संरक्षण आयोग अधिनियम 2005 की धारा तेरह एक एफ के अनुसार राष्ट्रीय बाल अधिकार संरक्षण आयोग के कार्यों में से एक क्या है? यह है बाल श्रम को बढ़ावा देना, बी है बाल अधिकारों के क्षेत्र में अनुसंधान करना और बढ़ावा देना, सी है कानून का उल्लंघन करने वाले बच्चों के लिए कारावास की सिफारिश करना, और डी है बाल विवाह को बढ़ावा देना। इसके बारे में हमने धारा तेरह में स्वास्थ्य और सुरक्षा के बारे में बताया था, और हमने बताया था कि तेरे स्वास्थ्य और सुरक्षा का ध्यान रखेंगे, ऐसा बोला था ना, तो तेरे स्वास्थ्य और सुरक्षा के ध्यान रखेंगे, यानी कि धारा तेरह में स्वास्थ्य और सुरक्षा के बारे में हमने बताया था। तो इसके लिए बाल श्रम को बढ़ावा देना ये तो आंसर हो नहीं सकता है। बी है बाल अधिकारों के क्षेत्र में अनुसंधान करना, बिल्कुल सही है। बाल अधिकार संरक्षण आयोग यानी कि बाल बालकों के अधिकार का संरक्षण करने के लिए आयोग है, तो बाल अधिकारों के क्षेत्र में अनुसंधान रिसर्च, रिसर्च तो करेगा ही और उसके अधिकारों को बढ़ावा देगा ही। बाकी ये सब सही गलत है। नेक्स्ट है अधिनियम की धारा तेरह एक के अनुसार राष्ट्रीय बाल अधिकार संरक्षण आयोग किन परिस्थितियों में मामलों का स्वतः संज्ञान ले सकता है? स्वतः संज्ञान। ऑप्शन ए है केवल बाल अधिकारों के उल्लंघन से संबंधित मामले में, बी है केवल बच्चों की सुरक्षा और विकास प्रदान करने वाले कानूनों के गैर कार्यान्वयन से संबंधित मामले में, डी है बच्चों की कठिनाइयों को कम करने के उद्देश्यों से नीतिगत निर्णय और दिशा निर्देशों या निर्देशों का अनुपालन न करने से संबंधित मामले में, और डी है उपरोक्त सभी। तो राष्ट्रीय बाल अधिकार संरक्षण आयोग है, यानी कि बालक के अधिकार को संरक्षण करने वाला आयोग है, और सभी चीज बालक के बारे में ही कहा जा रहा है, तो उपरोक्त सभी ये सब कार्य बाल अधिकार संरक्षण के है, यानी कि बाल अधिक बालक के अधिकार को संरक्षित करने के लिए जितने भी कार्य करना पड़ेगा वो करेगा आयोग। बाल अधिकार संरक्षण अधिनियम 2005 की धारा 10 के अनुसार अध्यक्ष की अनुपस्थिति में आयोग की बैठक की अध्यक्षता करने का अधिकार किसे है? ऑप्शन ए है सदस्य सचिव, बी केंद्र सरकार, डी उपस्थित सदस्यों द्वारा चुना गया कोई भी सदस्य, और डी है अध्यक्षता करने वाला व्यक्ति।
धारा दस हमने बताया था कारोबार के संव्यवहार के लिए प्रक्रिया। धारा दस के बारे में हम लोग याद किए थे। अब कह रहा है कि अध्यक्षता कौन करेगा? अगर अध्यक्ष अनुपस्थित है, अध्यक्ष अगर अनुपस्थित है तो आयोग की अध्यक्षता कौन करेगा? तो अध्यक्षता करने वाला व्यक्ति, ये कोई उत्तर तो होता नहीं है। जब अध्यक्षता को करने वाले व्यक्ति कौन होता है, जब अध्यक्ष ही नहीं है तो वहीं तो पूछा जा रहा है, तो पूछा क्वेश्चन हो बता देना होता है। केंद्र सरकार को आकर तो अध्यक्षता करेगी नहीं, राज्य सचिव भी या कोई सदस्य सचिव भी नहीं करता है, तो कौन करता है? उपस्थित सदस्य द्वारा चुना गया कोई भी सदस्य, जितने भी सदस्य हैं उसमें से जो सीनियर मोस्ट है उसी को सामान्यतः चुन लिया जाता है। हालांकि चुनना उसी अध्यक्षों को पड़ता है, लेकिन विशेष रूप से सामान्य परिस्थिति है कि जो सीनियर मोस्ट है उसको चुन लिया जाता है अध्यक्षता करने के लिए। इसमें छह सदस्य होते हैं, आपको पता है, कम से कम दो महिला सदस्य होती हैं, ये भी आपको पता है। अध्यक्ष के लिए ये तीन अध्यक्ष और सदस्यों सबके लिए तीन साल का थ्री इयर्स का टाइम पीरियड होता है, थ्री इयर्स का कार्यकाल होता है और दो टाइम्स होता है, टू टाइम्स होता है, यानी कि थ्री इयर्स दो बार रह सकते हैं, चाहे अध्यक्ष हो चाहे सदस्य, दो बार रह सकते हैं तीन तीन साल तक। और लेकिन अध्यक्ष के लिए पैंसठ वर्ष बूढ़ा होने से पहले रह सकते हैं, अगर बूढ़ा हो गए तो नहीं रहे। बूढ़ा कब होंगे? अध्यक्ष पैंसठ वर्ष में बूढ़ा होंगे और सदस्य लोग साठ वर्ष में बूढ़े हो जाएंगे, तो बूढ़ा होने से पहले ही। अध्यक्ष थोड़ा खा पी के टाइट रहता है ना, इसलिए जल्दी बूढ़ा नहीं होता है, वो पैंसठ वर्ष में बूढ़ा रहता है क्योंकि वो अध्यक्ष है ना। बाल अधिकार संरक्षण आयोग अधिनियम 2005 के अनुसार राष्ट्रीय बाल अधिकार संरक्षण आयोग के अध्यक्ष और सदस्यों के लिए अधिकतम कार्यकाल सीमा क्या है? यही तो आया अभी, अभी तो मैंने बताया तीन वर्ष दो बार के लिए अधिकतम है, न्यूनतम तो आप एक दिन रहे वो अलग बात है। बाल अधिकार संरक्षण आयोग अधिनियम 2005 के अनुसार राष्ट्रीय बाल अधिकार संरक्षण आयोग में कितने सदस्य हैं? अभी मैंने बताया छह सदस्य होते हैं, जिसमें से कम से कम दो फीमेल होना अनिवार्य है। नेक्स्ट है बाल अधिकार संरक्षण आयोग अधिनियम के 2005 के अनुसार राष्ट्रीय बाल अधिकार संरक्षण आयोग के गठन के लिए कौन जिम्मेदार है? ऑप्शन है राज्य सरकार, बी है भारत के राष्ट्रपति, सी है भारत के प्रधानमंत्री और डी है केंद्र सरकार। क्योंकि केंद्र का ये अधिनियम केंद्र का है, इसलिए केंद्र का है, इसलिए पूरे भारत पर भी लागू होता है और इसलिए इसके लिए जिम्मेदार भी केंद्र सरकार ही होगी। बाल अधिकार संरक्षण आयोग अधिनियम 2005 के अनुसार बाल अधिकार, बाल अधिकार शब्द में क्या शामिल है? ऑप्शन ए है भारतीय संविधान में निर्दिष्ट अधिकार, बी है मानवाधिकारों की सार्वभौम घोषणा में निर्दिष्ट प्राधिकार, डी है, सी है बाल अधिकारों पर संयुक्त राष्ट्र सम्मेलन में अपनाए गए अधिकार और डी है भारतीय दंड प्रक्रिया में निर्दिष्ट अधिकार।
बाल अधिकार के बारे में पूछा है और हमने बाल अधिकार के बारे में टू बी में बताया है। टू बी में बोले थे बी फॉर बाल, तो बाल अधिकार, टू बी में बाल अधिकार था। तो बाल अधिकार के बारे में क्या सही है? ये है भारतीय संविधान में निर्दिष्ट अधिकार। अगर भारतीय संविधान में निर्दिष्ट अधिकार की बात है तो अलग से अधिकार देने की क्या जरूरत हो, तो सबको ऑटोमेटिक प्राप्त है ना, क्योंकि संविधान को तो कोई नहीं काटेगा, कोई भी अधिनियम संविधान को तो नहीं काटेगा ना, संविधान <clears throat> संविधान के अगेंस्ट तो कोई नहीं हो सकता है अधिनियम। तो भारतीय संविधान में अगर होता तो अलग से जरूरत नहीं पड़ती। मानवाधिकारों की सार्वभौमिक घोषणा में निर्दिष्ट अधिकार, सार्वभौमिक घोषणा, मानवाधिकारों की सार्वभौमिक घोषणा में सिर्फ इतना ही अगर होता तो मानवाधिकार आयोग तो है ही, अलग से इसके लिए आयोग बनाने की जरूरत नहीं पड़ती। तो सिर्फ इतना ही नहीं है, इससे भी अधिक है। भारतीय दंड प्रक्रिया संहिता में निर्दिष्ट अधिकार, ये भी नहीं हो सकता, अगर उतना होता तो ये भी पहले से ही है। तो ऑप्शन डी होगा बाल अधिकारों पर संयुक्त राष्ट्र सम्मेलन में अपनाए गए अधिकार। निर्दिष्ट कानून की धारा तेईस के अनुसार अधिनियम के उद्देश्यों को पूरा करने के लिए नियम बनाने का अधिकार किसे है? केंद्र सरकार को है, राज्य सरकार को है, पुलिस प्रमुख को है और न्यायपालिका को है, किसे है? इसके लिए हमने बताया था धारा तेईस, धारा तेईस, धारा तेईस में था राज्य आयोग के लिए विशेष, राज्य आयोग के लिए की वार्षिक और विशेष रिपोर्टें, राज्य आयोग की वार्षिक और विशेष रिपोर्टें, राज्य आयोग, राज्य आयोग के लिए वार्षिक और विशेष रिपोर्टें। केंद्र आयोग जब है तो राज्य आयोग की जरूरत क्यों पड़ गई? क्योंकि विभिन्न राज्यों में बच्चों की संरक्षण की जरूरतें अलग अलग हो सकती, थोड़ा बहुत उन्नीस बीस हो सकती है, तो उस पर विचार कौन करेगा? राज्य आयोग करेगा। तो इसलिए इसके लिए जिम्मेदार कौन होगी? राज्य सरकार होगी। मूल रूप में तो केंद्र आयोग, केंद्र का आयोग है, लेकिन अलग अलग राज्यों के लिए राज्य का भी आयोग है, क्योंकि अलग अलग कंडीशन होते हैं अलग अलग राज्यों के लिए। निर्दिष्ट कानून की धारा 22 के तहत कौन सी अदालतें अधिनियम की विशिष्ट धाराओं के तहत अपराधों की सुनवाई के लिए प्राधिकृत है? ऑप्शन ए है क्षेत्राधिकार वाला कोई भी न्यायालय, बी है केवल उच्च न्यायालय, सी है केवल मेट्रोपॉलिटन मजिस्ट्रेट या प्रथम श्रेणी के न्यायिक मजिस्ट्रेट, डी है केवल सत्र न्यायालय। डी है केवल मेट्रोपॉलिटन मजिस्ट्रेट या प्रथम श्रेणी के न्यायिक मजिस्ट्रेट। सत्र न्यायालय में तो क्रिमिनल केसेस की सुनवाई होगी, डायरेक्ट हाई कोर्ट में तो जा नहीं सकते हैं, पहले तो निचली अदालत में जाना पड़ेगा। और क्षेत्राधिकार वाला कोई भी न्यायालय, ये कुछ हद तक लिमिट तक सही है कि क्षेत्राधिकार वाला कोई भी न्यायालय, लेकिन इससे भी अच्छा ऑप्शन ये मिल गया है कि केवल मेट्रोपॉलिटन मजिस्ट्रेट या प्रथम श्रेणी के न्यायिक मजिस्ट्रेट, क्योंकि इन्हीं के पास इसका क्षेत्राधिकार है।
अधिनियम के तहत किसी प्रतिष्ठान या कार्यशाला का कब्जाधारी किसे माना जाता है? यह है वह व्यक्ति जो दैनिक कार्यों का प्रबंध करता है। बी है प्रतिष्ठान का मालिक। सी है वह व्यक्ति जिसका मामलों पर अंतिम नियंत्रण होता है। और डी है उस परिवार का मुखिया जहाँ प्रतिष्ठित प्रतिष्ठान स्थित है। हमने बताया इसके लिए एक बार और पीछे भी आ गया था कि जिस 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 पर अंतिम नियंत्रण जिसका होता है, जिसका अंतिम नियंत्रण, क्योंकि उससे पहले भी नियंत्रण हो सकता है, उससे पहले उसके हो सकता है प्रबंधक हो, उसके मैनेजर रखा हो उसने, तो अंतिम नियंत्रण किसका होगा? मालिक का होगा। तो अंतिम नियंत्रण जिसका होगा उससे ही कब्जाधारी माना जाता है। बाल श्रम निषेध और विनियमन अधिनियम उन्नीस सौ छियासी के तहत दीन की परिभाषा क्या है? हमने बताया था दीन की परिभाषा टू सी में बताया था। सी का मतलब तीन है, सी का मतलब तीन है, और तीन बार हम लोग खाना खाते हैं तो तीन बार खाना खाते हैं तो टू सी में इसकी परिभाषा है। ऑप्शन ए है बारह घंटे की अवधि, बी है आधी रात से शुरू होने वाली चौबीस घंटे की अवधि, सी है दिन के उजालों की अवधि और डी है नियोक्ता द्वारा निर्दिष्ट कार्य घंटों की अवधि। आधी रात से शुरू होने वाली चौबीस घंटे की अवधि हमने बताया था कि पीछे भी एक बार क्वेश्चन बदल के अलग फॉर्मेट में आ चुका है कि शनिवार की आधी राति, शनिवार की आधी राति यानी कि शनिवार की आधी राति जब बारह बज जाएगा तो जो बारह बजेगा तो संडे हो जाएगा, तो संडे ही पहला दिन होता है तो संडे से शुरू करके, तो इसलिए आधी रात से शुरू होने वाली चौबीस घंटे की अवधि होगी। पचहत्तर है अधिनियम में उचित सरकार शब्द का क्या अर्थ है? हमने बताए थे ए सरकार, तो टू ए में सरकार की परिभाषा है ए सरकार। इसका अर्थ क्या है? ऑप्शन ए है बाल श्रम विनियमन के लिए जिम्मेदार केंद्रीय प्राधिकरण, बी है बाल श्रम विनियमन के लिए राज्य सरकार जिम्मेदार है, सी है सरकारी एजेंसी जो बाल श्रम परमिट को मंजूरी देती है, और डी है केंद्र और राज्य दोनों सरकारें। बाल श्रम विनियमन के लिए जिम्मेदार केंद्रीय प्राधिकरण, केंद्रीय प्राधिकरण तो है ही, इसमें कोई जिम्मेदारी कोई दिक्कत नहीं है, लेकिन केंद्रीय प्राधिकरण तो एक अधिक अलग से प्राधिकरण, अधिक अलग से प्राधिकरण टू आई में है ना, टू आई में है, उसके लिए अधिक अलग प्राधिकरण, लेकिन ये सरकार समुचित सरकार की परिभाषा के संदर्भ में पूछ रहा है, तो इसलिए ये ऑप्शन सही नहीं होगा। बाल श्रम के विनियमन के लिए राज्य सरकार जिम्मेदार है, हाँ जिम्मेदार है राज्य सरकार, तभी तो राज्य आयोग का गठन होता है।
सरकारी एजेंसी जो बाल श्रम के परमिट को मंजूरी देती है, नहीं ऐसा नहीं है। तो ये ऑप्शन सही है और सही होता, लेकिन उससे भी अच्छा है ऑप्शन यहाँ आ गया कि केंद्र और राज्य दोनों सरकारें हैं, क्योंकि केंद्र आयोग भी होता है और अलग अलग राज्यों के लिए राज्य आयोग भी होता है, हमने अभी बताया, तो इसलिए ये भी सही है, लेकिन ये यहाँ पर सही नहीं होगा क्योंकि इससे अच्छा ऑप्शन हमें डी मिल गयो। बाल श्रम निषेध और विनियमन अधिनियम उन्नीस सौ छियासी की धारा तीन कुछ व्यवसायों प्रक्रिया में बच्चों के रोजगार के संबंध में क्या बताता है? ऑप्शन ए है परिस्थितियों की परवाह किए बिना बच्चों को किसी भी व्यवसाय या प्रक्रिया में काम करने से प्रतिबंधित किया जाता है। बी है बच्चों को सभी व्यवसायों और प्रक्रियाओं में काम करने की अनुमति है यदि उनकी देखरेख उनके माता पिता या परिवार के सदस्यों द्वारा की जाती हो। डी है बच्चे अनुसूची के भाग ए में उल्लिखित किसी भी व्यवसाय या प्रक्रिया में काम कर सकते हैं लेकिन कार्यशालाओं में नहीं। और डी डी है परिवार के सदस्यों के साथ कार्यशालाओं में या सरकार द्वारा मान्यता प्राप्त स्कूलों में काम करने के अलावा बच्चे अनुसूची के भाग ए में सूचीबद्ध व्यवसायों और प्रक्रियाओं में काम नहीं कर सकते हैं। धारा तीन के बारे में पूछा है और धारा तीन के बारे में हम लोग याद किए थे कि किसी भी रोजगार या प्रक्रियाओं में बच्चों से कब से संबंधित प्रतिबंध, तो इसके लिए क्या स, इसके संबंध में कौन सा आंसर सही होगा? परिवार के सदस्यों के साथ कार्यशालाओं में सरकार द्वारा मान्यता प्राप्त स्कूलों के काम करने के अलावा, हमने बताया कि मान्यता प्राप्त अगर कोई स्कूल है और उसमें बच्चा पढ़ रहा है, हो सकता है कि वहाँ पर कृषि उसका सब्जेक्ट है और कृषि के लिए फूल बागवानी खेती सिखाया जा रहा हो, यह भी हो सकता है, अथवा हो सकता है स्वच्छता के अभियान में उसे साफ सफाई कराया जा रहा है, तो इसको शोषण नहीं मानेंगे हम। बच्चे अनुसूची के भाग ए में अनुसूची व्यवसाय और प्रक्रियाओं में काम नहीं कर सकते, यानी कि जो खतरनाक रोजगार है उसको हटा दिया जाए, उसमें काम नहीं कर सकते। तो ऐसा सबसे सटीक आंसर डी हमें मिल रहा है। बाल श्रम तकनीकी सलाहकार समिति केंद्र सरकार को क्या सलाह देती है? बाल श्रम तकनीक सलाहकार समिति केंद्र सरकार को क्या सलाह देगी? ऑप्शन ए है बाल श्रम कानूनों का कार्यान्वयन, बी है बाल श्रमिकों को वित्तीय सहायता का प्रावधान, डी है व्यवसाय प्रक्रियाओं को अनुसूची में जोड़ना, और डी है बच्चों के लिए काम के घंटों का विनियमन। सही आंसर होगा व्यवसाय और प्रक्रियाओं को अनुसूची में जोड़ना, कि कौन कौन से खतरनाक व्यवसाय हैं, कौन कौन से खतरनाक प्रक्रिया हैं, उसको अनुसूची में जोड़ दिया जाए, और जब अनुसूची में जोड़ दिया जाएगा तो उससे संबंधित काम बच्चे नहीं कर सकते, वो खतरनाक रोजगार की श्रेणी में आ जाएगा।
अधिनियम के संदर्भ में स्थापना शब्द से क्या, आप स्थापना शब्द में क्या शामिल है? ऑप्शन ए है कारखाने और निर्माण इकाइयाँ, बी है आवासीय घर, सी सार्वजनिक मनोरंजन या मनोरंजन का कोई भी स्थान, डी है खदानें और तेल संसाधन। हमने बताया था स्थापना के लिए टू डी, टू डी में प्रतिष्ठान, प्रतिष्ठान, प्रतिष्ठान लिखने पर प लिखने पर यहाँ पर सौ लिखने पर बार बार चार जैसा लिखा रहा है, चार लिखा रहा है तो चार डी होता है। तो टू डी में प्रतिष्ठान की परिभाषा है और प्रतिष्ठान ही स्थापना इसे कह सकते हैं। तो स्थापना क्या है? क्या कारखाने और विनियमन का केवल कारखाने ही स्थापना है? क्या केवल आवासीय घर ही स्थापना है? क्या केवल खदानें और तेल क्षेत्र ही स्थापना है? कि सार्वजनिक स्थान मनोरंजन या मनोरंजन का कोई भी स्थान, कोई भी स्थान में सभी आ जाएंगे तो कोई भी स्थान स्थापना के में ही आ जाएगा। बाल श्रम निषेध और विनियमन अधिनियम उन्नीस सौ छियासी के तहत किसी व्यक्ति को बच्चा माने जाने की आयु सीमा क्या है? बाल श्रम निषेध चौदह वर्ष है। चौदह वर्ष से आयु के बच्चों को किसी भी खान खा, कारखाना या अन्य कोई भी खतरनाक रोजगार में नहीं लगाया जा सकता है। यह अनुच्छेद तेईस भी बोलता है। बाल अधिकार संरक्षण आयोग, सॉरी तेईस नहीं चौबीस बोलता है। बाल अधिकार संरक्षण आयोग अधिनियम 2005 की धारा सत्रह में राज्य बाल अधिकार संरक्षण आयोग का संदर्भित करने के लिए किस शब्द का उपयोग किया गया है? ऑप्शन ए है राष्ट्रीय बाल अधिकार संरक्षण आयोग, बी है बाल अधिकार आयोग, सी राज्य बाल अधिकार आयोग और डी है राज्य का नाम बाल अधिकार संरक्षण आयोग। सही आंसर क्या होगा? राज्य का नाम बाल अधिकार संरक्षण आयोग, जैसे उत्तर प्रदेश बाल बाल अधिकार संरक्षण आयोग, बिहार बाल अधिकार संरक्षण आयोग, महाराष्ट्र बाल अधिकार संरक्षण आयोग। इसलिए हमने बताया कि केंद्र का संरक्षण आयोग है और अलग अलग राज्यों में अलग अलग राज्यों में राज्य संरक्षण आयोग उनका गठन होता है ताकि वहां की परिस्थिति के अनुसार कुछ में फेर बदलाव किया जा सके। बाल अधिकार संरक्षण आयोग अधिनियम 2005 की धारा 16 के अनुसार आयोग की वार्षिक और विशेष रिपोर्ट के संबंध में केंद्र सरकार और राज्य सरकार की क्या जिम्मेदारी है? ऑप्शन ए है उन्हें रिपोर्ट पर कोई कार्रवाई करने की आवश्यकता नहीं है, बी है उन्हें समाचार पत्रों में रिपोर्ट प्रकाशित करनी होगी, डी है उन्हें आयोग की सिफारिशों पर की गई प्रस्तावित कार्रवाई के ज्ञापन के साथ संबंधित विधायी निकायों, संसद या राज्य विधानमंडल के साथ समक्ष रिपोर्ट करनी प्रस्तुत करनी होगी, डी है उन्हें समीक्षा के लिए रिपोर्ट भारत के राष्ट्रपति को भेजनी होगी।
इसके लिए धारा 16 है, आयोग की वार्षिक और विशेष रिपोर्ट। आयोग की वार्षिक व विशेष रिपोर्ट, व विशेष रिपोर्ट। इसका मतलब यह है कि ये आयोग वार्षिक मतलब कि हर वर्ष में एक बार रिपोर्ट अपने प्रस्तुत करेगा, वह विशेष रिपोर्ट यानी कि अगर विशेष रूप से कोई आवश्यकता पड़ जाए तो वर्ष की समाप्ति से पहले भी रिपोर्ट अपना प्रस्तुत कर सकता है। उन्हें रिपोर्ट पर कोई कार्रवाई करने की आवश्यकता नहीं। भाई कोई कार्रवाई नहीं करेगा तो फिर किस लिए बैठा है, इधर उधर घूमने के लिए तो बैठा नहीं है, कोई कार्रवाई करने के लिए बैठा। इन्हें समाचार पत्र में रिपोर्ट प्रकाशित करनी होगी, ऐसा कुछ बात नहीं है कि समाचार पत्र में प्रकाश करनी होगी। उन्हें समीक्षा के लिए रिपोर्ट भारत के राष्ट्रपति के पास भेजना होगा, नहीं, भारत के राष्ट्रपति के पास डायरेक्ट थोड़े नहीं भेज सकता है। उन्हें आयोग की सिफारिशों पर की गई प्रस्तावित कार्रवाई के ज्ञापन के से साथ संबंधित विधायक निकायों, यानी कि अगर वो केंद्र का है, केंद्र संरक्षण आयोग है, तो <clears throat> हमने बताया केंद्र संरक्षण आयोग भी होता है, अलग अलग राज्यों में राज्य संरक्षण आयोग भी होता है, तो केंद्र संरक्षण आयोग है तो वो संसद में रखेगा, और राज्य विधानमंडल आयोग है, अगर राज्य का आयोग है तो उस अपने राज्य में, और जो भी जिस भी राज्य का है अपने राज्य में विधानमंडल में रखवाएगा, के समक्ष रिपोर्ट प्रस्तुत करनी रखोगी, रखनी होगी, रखवाएगा वहीं पे। उस पर समिति फिर बैठेगी, विचार करेगी। वो आए। <clears throat> बाल अधिकार संरक्षण आयोग अधिनियम 2005 के तहत एक जांच पूरी होने पर राष्ट्रीय बाल अधिकार संरक्षण आयोग का क्या कदम उठा सकता है? एक जांच पूरी होने पर राष्ट्रीय बाल अधिकार संरक्षण आयोग क्या कदम उठा सकता है? ऑप्शन ए है संबंधित सरकार को एक सलाह जारी कर सकता है, बी है हस्तक्षेप के लिए भारत के राष्ट्रपति से संपर्क करें, डी है संबंधित सरकार या प्राधिकारी को अभियोजन या अन्य उचित कार्रवाई के लिए कार्रवाई शुरू करने की सिफारिश करे, और डी कोई कार्रवाई न करे। इसका भी यही मतलब है, कोई कार्रवाई अगर नहीं करेगा तो उसको बनाया क्यों गया है, पैसा क्यों दिया जा रहा है उसको, केवल गप्पे मारने के लिए दिया नहीं जा रहा है ना। ऑप्शन ए है संबंधित सरकार को एक सलाह जारी करे, संबंधित ये कुछ कुछ हद तक ठीक है। हस्तक्षेप के लिए भारत के राष्ट्रपति राष्ट्रपति संपर्क तो नहीं कर सकता है, हाँ संसद में रखवा सकता है अगर केंद्र का है तो, अथवा राज्य का है तो राज्य विधानमंडल में रखवा सकता है, पीछे हमने बताया। ऑप्शन एक और है संबंधित सरकार या प्राधिकारी को अभियोजन या अन्य उचित कार्रवाई के लिए कार्रवाई शुरू करने की सिफारिश कर सकता है। संबंधित सरकार को, संबंधित सरकार प्राधिकारी, संबंधित सरकार का मतलब कि अगर राज्य आयोग है तो राज्य अपने राज्य सरकार को, अथवा केंद्र आयोग है तो अपने केंद्र सरकार को। अब ये दोनों सही है, लेकिन सबसे इससे ज़्यादा बेटर सही ये है, इसलिए ऑप्शन आपको सी मिलेगा।
अधिनियम की धारा चौदह दो के अनुसार आयोग के पास मामलों को मजिस्ट्रेट के पास अप्रेषित करने के संबंध में क्या शक्ति है? ऑप्शन ए है, आयोग सीधे आरोपी के खिलाफ आपराधिक कार्रवाई शुरू कर सकता है। बी है, आयोग आरोपी के खिलाफ गिरफ्तारी वारंट जारी कर सकता है। सी है, आयोग मामले को अधिकार क्षेत्र वाले मजिस्ट्रेट को भेज सकता है और मजिस्ट्रेट शिकायत की सुनवाई के लिए आयोग बढ़, आगे बढ़ेगा, जैसे इसे आपराधिक प्रक्रिया संहिता उन्नीस सौ तिहत्तर की धारा तीन सौ छियालीस के तहत भेजा गया हो। और डी है, आयोग के पास मामलों को मजिस्ट्रेट के पास भेजने का कोई अधिकार नहीं है। कोई अधिकार नहीं है, ये तो बात ही गलत है। धारा चौदह क्या है? धारा चौदह जांच से संबंधित शक्तियां हैं। जांच से संबंधित शक्तियां, जांच से संबंधित शक्तियां धारा चौदह है। इसमें आयोग सीधे आरोपी के खिलाफ आपराधिक कार्रवाई शुरू कर सकता है? नहीं, वो खुद तो उसे कार्रवाई नहीं कर सकता है ना। हमने बताया वो सलाहकारी संस्था के रूप में कार्य करता है और खुद कार्रवाई नहीं कर सकता है। आयोग आरोपी के खिलाफ गिरफ्तारी वारंट जारी कर सकता है, आरोपी के खिलाफ गिरफ्तारी वारंट जारी कर सकता है? नहीं, ऐसा कुछ नहीं है। सम्मन वम्मन जारी कर सकता है। आयोग मामले को अधिकार क्षेत्र वाले मजिस्ट्रेट को भेज सकता है? हाँ, ये तो भेज सकता है। तो ऑप्शन सी ही सही आपको सही मिलेगा। नेक्स्ट, बाल श्रम निषेध और विनियमन अधिनियम उन्नीस सौ छियासी के तहत बच्चों के लिए काम के घंटों के विनियमन के संबंध में निम्नलिखित में से कौन सा कथन सही है? ऑप्शन ए है, एक बच्चा एक घंटे का आराम अंतराल लेने से पहले चार घंटे तक काम कर सकता है। बी है, एक बच्चे की दैनिक कार्य अवधि आराम के अंतराल सहित आठ घंटे से अधिक नहीं होगी। सी है, बच्चे रात के समय शाम सात बजे से सुबह आठ बजे के बीच काम कर सकते हैं। और डी है, एक बच्चे को एक ही दिन में कई प्रतिष्ठानों में काम करना पड़ सकता है। इसके लिए धारा सात है, धारा सात है, हमने बताया था धारा सात में कि सात सात काम करेंगे, तो सात सात काम करेंगे, इससे धारा सात है, यानी कि काम करना, काम समय अवधि, सारी धाम लिख दिए, काम समय अवधि इत्यादि के बारे में धारा सात में है, ये हमने बताया था। इसके बारे में काम के घंटों को कैसे परिभाषित करोगे? तो एक बच्चे को एक ही दिन में कई प्रतिष्ठानों में काम कर सकता, एक ही दिन में कई प्रतिष्ठानों में तो एक वयस्क भी नहीं काम कर सकता, बच्चा कैसे काम कर लेगा? बच्चे रात के समय शाम सात बजे से सुबह आठ बजे के बीच काम कर सकते हैं, इस समय तो वयस्क भी काम नहीं करते हैं, सोते हैं, तो बच्चा कैसे काम करेगा? और बच्चे के लिए तो विशेष रूप से प्रतिबंधित है सात बजे से सुबह आठ बजे तक।
एक बच्चा एक घंटे का अंतराल लेने से पहले चार घंटे तक काम कर सकता है तो फिर तो इस प्रकार से नौ घंटे, दस घंटे काम हो जाएँगे उसके, जबकि वयस्क भी सिर्फ़ आठ ही घंटा करता है। और बी क्या है, एक बच्चे की दैनिक कार्य अवधि आराम के अंतरालों सहित आठ घंटे से अधिक नहीं होनी चाहिए। सामान्य रूप से सात घंटे होती है, लेकिन आराम के अंतरालों सहित अधिकतम अगर पूछा तो अधिकतम आठ घंटे से अधिक किसी भी परिस्थिति में नहीं होनी चाहिए। छियासी है आपराधिक का आपराधिक कानून संशोधन अधिनियम 2013 के तहत सहमति की उच्च आयु निर्धारित करने के लिए भारतीय दंड संहिता में किस प्रकार प्रावधान में संशोधन किया गया था? ऑप्शन ए है आईपीसी की धारा तीन सौ छिहत्तर सी, बी है आईपीसी की धारा तीन सौ छिहत्तर ए, डी है, सी है आईपीसी की धारा तीन सौ, एक सौ छाछठ ए और डी है धारा हंड्रेड। सही ऑप्शन है धारा तीन सौ छिहत्तर सी। उच्च आयु निर्धारित करने के लिए भारतीय दंड संहिता प्रावधान धारा तीन सौ छिहत्तर सी में किया गया है। विशेष रूप से सब इंपॉर्टेंट नहीं, इसलिए सबको नहीं बता रहे। आपराधिक कानून संशोधन अधिनियम 2013 के तहत बलात्कार शब्द की वैधानिक परिभाषा में कौन से कार्य शामिल किए गए थे? ऑप्शन ए है किसी महिला की योनि गुदा या में किसी में वस्तु का प्रवेश करना। बी है प्रवेश के लिए महिला के शरीर के किसी भी हिस्से से छेड़छाड़ करना। सी है किसी महिला की योनि गुदा या मूत्रमार्ग पर मुँह लगाना। और डी है उपरोक्त सभी। तो आपको देखने से ही लग रहा होगा कि उपरोक्त सभी सभी कार्य बलात्कार में ही आ जाएँगे। आपराधिक कानून संशोधन अधिनियम 2013 ने महिलाओं के खिलाफ कुछ अपराधों में एफआईआर दर्ज करने से इनकार करने के संबंध में पेश क्या पेश किया? ऑप्शन है, इसने लोक सेवकों के लिए एफआईआर दर्ज करने से इनकार करना अपराध बना दिया। बी है, इसने अस्पतालों को बलात्कार के पीड़ितों के लिए निःशुल्क इलाज करने के लिए अनुमति दे दी। सी है, इसने सहमति की उम्र 16 वर्ष से बढ़ाकर 18 वर्ष कर दी। और डी है, इसने अदालत को सजा देने में विवेक का प्रयोग करने का प्रावधान पेश किया। 2013 में किया गया, सही तो सब है, लेकिन 2013 में क्या हुआ? इसने लोक सेवकों के लिए एफआईआर दर्ज करने से इनकार करना अपराध बना दिया गया कि अगर कोई लोक सेवक एफआईआर दर्ज करने से मना कर देता है तो उसके लिए अब उसके लिए सजा दी जा सकती है, वो सजा का अधिकारी होगा, सजा उसके लिए उसके लिए निर्धारित कर दी गई। 2012 में दिल्ली गैंगरेप या निर्भया गैंगरेप केस के बाद सुप्रीम कोर्ट के पूर्व न्यायाधीश जे जे एस वर्मा की अध्यक्षता में जे जे एस वर्मा की अध्यक्षता में समिति के गठन का मुख्य उद्देश्य क्या था? ये समिति क्यों बैठी थी? ऑप्शन ए है अपराध के अपराधियों की जांच करना और उन पर मुकदमा चलाना, मुकदमा चलाने के लिए समिति की क्या जरूरत है।
बी है पीड़ित परिवार को मुआवजा प्रदान करना, नहीं, इसके लिए भी समिति की कोई ज़रूरत नहीं है। डी है यौन अपराधों के खिलाफ मौजूदा कानून में संशोधन का सुझाव देना। और डी है दिल्ली में सार्वजनिक परिवहन की सुरक्षा और सुरक्षा में सुधार करना। सार्वजनिक परिवहन में क्यों, या मामला कुछ और है और सार्वजनिक परिवहन में सुधार करने की बात हो रही है, तो ये तो बिल्कुल नहीं होगा। यौन अपराधों के खिलाफ मौजूदा कानून में संशोधन करने का सुझाव देना, इसका के एस वर्मा का अध्यक्षता में यह गठन हुआ था, जिसके तहत आयु 18 वर्ष से घटाकर 16 वर्ष भी कर दी गई थी। बाल श्रम निषेध और विनियमन अधिनियम उन्नीस सौ छियासी की धारा तीन, धारा तीन के प्रावधानों के उल्लंघन में एक बच्चे को नियोजित करने वाले नियोक्ता के लिए क्या सजा है? ऑप्शन ए है कम से कम एक वर्ष की अवधि के लिए कारावास, बी है कम से कम तीन महीने की अधिक अवधि के लिए कारावास, डी है जुर्माना पाँच हजार रुपये से कम नहीं, और डी है कम से कम पच्चीस हजार रुपये का जुर्माना। धारा तीन है कुछ जीव जीविकाओं और प्रक्रियाओं में, कुछ जीविकाओं और प्रक्रियाओं में नियोजन का प्रतिषेध। धारा तीन है कुछ जीविकाओं नियोजन का प्रतिषेध। ऑप्शन ए है एक वर्ष से कम की सजा, एक वर्ष से कम की सजा नहीं है। बी है कम से कम तीन महीने की अवधि के लिए कारावास, तो ऑप्शन बी ही सही है, कम से कम तीन महीने की अवधि के लिए कारावास। नेक्स्ट है बाल श्रम निषेध और विनियमन अधिनियम उन्नीस सौ छियासी के तहत निरीक्षक को नोटिस भेजने की आवश्यकता के संबंध में निम्नलिखित में से कौन सा कथन सही है? इंस्पेक्टर को नोटिस, धारा नौ है, इंस्पेक्टर को नोटिस, नौ फॉर नोटिस, और इंस्पेक्टर में भी नौ आया है। इसमें ऑप्शन ए है किसी कब्जेदार कब्जेदार को निरीक्षक का कोई नोटिस भेजने की आवश्यकता नहीं है। बी है अधिभियोगी को अधिनियम के प्रारंभ होने के पंद्रह दिनों के भीतर निरीक्षक को एक नोटिस भेजना होगा। सी है किसी कब्जादार को बच्चे के रोजगार की तारीख से तीस दिनों के भीतर निरीक्षक को एक नोटिस भेजना होगा। और डी है नोटिस केवल केंद्र सरकार के नियंत्रण वाले प्रतिष्ठान के लिए आवश्यक है। इसके लिए धारा नौ है, इंस्पेक्टर को नोटिस, धारा नौ है। किसी कब्जेदार को निरीक्षक का कोई नोटिस भेजने की आवश्यकता नहीं है, ऐसा कहे जब आवश्यकता नहीं है तो धारा नौ क्या करेगा फिर। नेक्स्ट है अधिभोगी को अधिनियम के प्रारंभ होने के पंद्रह दिनों के भीतर निरीक्षक को नोट नहीं, पंद्रह दिन तो नहीं होता है। नोटिस केवल केंद्र सरकार के नियंत्रण वाले प्रतिष्ठानों के लिए आवश्यक है, तो राज्य आयोग फिर क्यों बनाया गया फिर? तो सही ऑप्शन होगा किसी कब्जेदार को बच, कब्जेदार को बच्चे के रोजगार की तारीख से तीस दिनों के भीतर, तीस दिनों के भीतर निरीक्षक को एक नोटिस भेजना होगा।
आपराधिक कानून संशोधन अधिनियम 2013 की किस धारा में बार बार यौन अपराधियों के लिए कड़ी सजा का प्रावधान किया गया है? धारा ए तीन सौ छिहत्तर डी, धारा बी धारा एक सौ छाछठ बी, सी है धारा तीन सौ नौ और डी है धारा तीन सौ संतावन सी। सही है तीन सौ छिहत्तर ए ही। तीन सौ छिहत्तर मैंने बता चुका हूँ पहले पीछे वाले में कि तीन सौ छिहत्तर में बलात्कार की परिभाषा है और बार बार बलात्कार कर रहा है, बार बार यौन अपराधों के लिए यौन अपराध कर रहा है तो उसे कड़ी सजा तीन सौ छिहत्तर में डी देगा। डी मतलब दोबारा, डी फॉर दोबारा, तो दोबारा आ रहा आ रहा है यानी कि बार बार आ रहा है, दोबारा कर रहा है, दोबारा कर रहा है, फिर तो बार बार में तीन सौ छिहत्तर डी में मिलेगा। बच्चों की भलाई सुनिश्चित करने के लिए राष्ट्रीय बाल नीति 2013 में उल्लिखित उपायों में से एक क्या है? पहला है ए, आवश्यकता पड़ने पर बच्चों को उनके माता पिता से अलग करना। बी है बच्चों को सभी प्रकार के नुकसान, दुर्व्यवहार, उपेक्षा और शोषण से बचाना। सी है निर्णय लेने की प्राथमिक प्रक्रियाओं में बच्चों की भागीदारी को सीमित करना। और डी है संपन्न परिवारों के बच्चों की जरूरतों पर ध्यान केंद्रित करना। आवश्यकता पड़ने पर बच्चों को उनके माता पिता से अलग क्यों करेंगे? माता पिता से अलग तो नहीं कह सकता है क्योंकि खुद ही बच्चे हैं। निर्णय लेने की प्रक्रिया में बच्चों की भागीदारी को सीमित तो नहीं कर सकते हैं, बच्चों की भागीदारी तो लेनी पड़ेगी क्योंकि बच्चे बच्चों के साथ राष्ट्रीय बाल आयोग नीति का ही बात है तो बच्चों की सहमति तो लेनी पड़ेगी बच्चों के साथ अगर अन्याय हो रहा है तो। नेक्स्ट है संपन्न परिवारों के बच्चों की जरूरतों पर ध्यान केंद्रित करना। अगर संपन्न परिवारों पर केवल करेंगे तो गरीब बच्चे कहाँ जाएंगे? तो ऑप्शन सी होगा, बी होगा बच्चों को सभी प्रकार के नुकसान, दुर्व्यवहार, उपेक्षा, शोषण इत्यादि से बचाना, चाहे वो संपन्न परिवार के हो चाहे किसी भी परिवार के हों। नेक्स्ट है बच्चों के लिए राष्ट्रीय नीति। बच्चों के लिए राष्ट्रीय नीति 2013 के अनुसार बच्चों को प्रभावित करने वाले सभी निर्णय और कार्यों में प्राथमिक चिंता क्या है? बच्चों के लिए राष्ट्रीय नीति 2013, ये मैंने आपको उसमें शामिल नहीं किया था, भूल गया था मैं, जो छियालीस मिनट वाली Video डाले थे उसमें शामिल इसको मैंने नहीं किया था। पाँच मिनट का बात है, ये पाँच मिनट का चीज़ है, मैं इसके बाद एक और Video बनाऊंगा उसमें डाल दूंगा। ए है मानसिक स्वास्थ्य सुरक्षा, बी है बच्चों के अधिकार परस्पर संबंधित और अन्योन्याश्रित हैं, डी है बच्चे का सर्वोत्तम हित और डी है सभी बच्चों के लिए समान अधिकार। तो सी है बच्चे का सर्वोत्तम हित। सी को बार बार मैं डी कर रहा हूँ, थोड़ा सा कंप्रोमाइज कर लीजिए, डी आ जा रहा है जुबान से। नेक्स्ट है बच्चों के लिए राष्ट्रीय नीति 2013 में रेखांकित कौन सा सिद्धांत इस बात पर जोर देता है कि बच्चों को प्रभावित करने वाले सभी मामलों में विशेषकर लड़कियों और वंचित समूहों के बच्चों के विचारों को सुना जाना चाहिए?
ऑप्शन ए है जीवन, अस्तित्व और विकास का अधिकार। बी है प्रत्येक बच्चे के पास सार्वभौमिक, अविभाज्य और अविभाज्य मानवाधिकार। सी है बच्चे का सर्वोत्तम हित प्राथमिक चिंता। और डी है बच्चों के विचारों को व्यक्त करने के लिए अनुकूल वातावरण प्रदान किया जाना चाहिए। हमने बताया था कि बच्चे का बयान वहाँ लिया जाता है जहाँ बच्चा सबसे ज़्यादा कंफर्टेबल है। ये नहीं कि जहाँ चाहे वहाँ ले, जहाँ बच्चा सबसे ज़्यादा कंफर्टेबल है वहाँ बच्चे का बयान लिया जाता है। यानी कि बच्चे के विचारों को व्यक्त करने के लिए बयान लेना मतलब बच्चे विचारों को व्यक्त करना, अनुकूल वातावरण प्रदान किया जाना चाहिए। तो ऑप्शन डी आपको सही मिलेगा। नेक्स्ट है राष्ट्रीय बाल नीति 2013 में पहचाने गए प्राथमिकता वाले क्षेत्रों में कौन सा है जो प्रत्येक बच्चे को शिक्षा और विकास का अधिकार प्रदान करने पर केंद्रित है? ऑप्शन ए है उत्तरजीविता, स्वास्थ्य और पोषण, बी है संरक्षण और भागीदारी, बी संरक्षण भागीदारी, सी है वंचित समूहों के बच्चे और डी है शिक्षा और विकास। शिक्षा और विकास है सबसे महत्वपूर्ण। बच्चों के लिए राष्ट्रीय नीति 2013 के अनुसार बच्चे के मानसिक, भावनात्मक, संज्ञात्मक, संज्ञानात्मक, सामाजिक और सांस्कृतिक विकास को संबोधित करने के महत्व पर जोर देने वाला मार्गदर्शक सिद्धांत क्या है? ऑप्शन ए है प्रत्येक बच्चे के पास सार्वभौमिक, अविभाज्य और अविभाज्य मानवाधिकार हैं। बी है सभी निर्णयों और कार्यों में बच्चे का सर्वोत्तम हित प्राथमिक चिंता है। डी है बच्चों के अधिकार परस्पर संबंधित और अन्योन्य प्रेरित से रहित हैं। डी है बच्चे के मानसिक, भावनात्मक, संज्ञानात्मक, सामाजिक और सांस्कृतिक विकास पर समग्रता से ध्यान दिया जाना चाहिए। क्या होगा आप बताएँ। प्रत्येक बच्चे के पास सार्वभौमिक, अविभाज्य और अविभाज्य मानवाधिकार हैं। अविभाज्य मानवाधिकार का तो कोई मतलब ही नहीं यहाँ पे। नेक्स्ट है बच्चों के लिए राष्ट्रीय चार्टर के अनुसार पूरक पोषण के अलावा राज्य को गरीबी रेखा से नीचे के परिवारों के बच्चों के लिए और क्या उपाय करने चाहिए? ऑप्शन ए है सुरक्षित पेयजल तक पहुंच, बी है विशिष्ट स्वास्थ्य सेवाएं, सी है पर्यावरणीय स्वच्छता और स्वच्छता, डी है माताओं माताओं के लिए प्रसव पूर्व और प्रसवोत्तर देखभाल। बताएं इसका आंसर सोचें। पर्यावरणीय स्वच्छता ये जो है, हालाँकि ऑप्शन सभी सही हैं, लेकिन सबसे अच्छा ऑप्शन होगा सी, पर्यावरणीय स्वच्छता, क्योंकि पर्यावरण के अंतर्गत पेयजल भी आ जाएगा, विशिष्ट स्वास्थ्य सेवाएँ भी आ जाएँगी, ये सब पर्यावरण में आ जाएँगे, इसलिए सबसे अच्छा ऑप्शन सी ही होगा। बच्चों के लिए राष्ट्रीय चार्टर के अनुसार राज्य को सभी बच्चों के मानसिक स्वास्थ्य के लिए क्या करना चाहिए? विशिष्ट परामर्श सेवाएँ, बी है रोकी जा सकने वाली बीमारियों के खिलाफ टीकाकरण, सी है हानिकारक प्रथाओं से सुरक्षा और डी है मानसिक स्वास्थ्य क्लिनिकों की स्थापना। बच्चों के लिए राष्ट्रीय चार्टर, बच्चों के लिए राष्ट्रीय चार्टर दो जो दो हज़ार तेरह में आया था, तो बच्चों के लिए राष्ट्रीय चार्टर 2013 के अनुसार राज्य को सभी बच्चों के मानसिक स्वास्थ्य मानसिक स्वास्थ्य के लिए क्या करना चाहिए? तो विशिष्ट परामर्श करना चाहिए, रोकी जा सकने वाली बीमारियों के खिलाफ टीकाकरण या हानिकारक प्रथाओं से सुरक्षा। सबसे ज़्यादा हानिकारक प्रथाओं से ही मानसिक रूप से मानसिक रूप से जो है कि बच्चे घिरेंगे, क्योंकि समाज में चल जो चल रहा है वहीं देखेंगे, वहीं सीखेंगे, तो मानसिक तो वहीं से बदलाव होगा। राज्य को प्राथमिक स्वास्थ्य सुविधाओं और विशेष देखभाल और उपचार के तहत कवरेज के लिए मुख्य रूप से बच्चों के किस समूह पर ध्यान केंद्रित करना चाहिए? ऑप्शन ए है गरीबी रेखा से नीचे के परिवार के बच्चों पर, बी है शहरी क्षेत्रों के बच्चों पर, डी है संपन्न परिवार के बच्चों पर और डी है निजी स्कूल में पढ़ने वाले बच्चों पर। हालाँकि आंसर सभी है, सब पर ध्यान केंद्रित करना चाहिए, किसी एक बच्चे पर ध्यान, बच्चा तो सब बच्चे होते हैं, लेकिन मुख्य रूप से जो है जो समाज में पिछड़े बच्चे हैं, यानी कि गरीबी रेखा से नीचे जो जीवन यापन कर रहे हैं, उन परिवार के बच्चों पर विशेष रूप से ध्यान देना चाहिए, बाकी सब पर ध्यान देना चाहिए हर बच्चों पर। स्वास्थ्य के, बच्चों के स्वास्थ्य विशेष रूप से टीकाकरण और सूक्ष्म पोषक तत्वों की कमी की रोकथाम के लिए निवारक और उपचारात्मक सुविधाएँ प्रदान करने के लिए राज्य को कौन से उपाय करने चाहिए? ए है सुरक्षित पेयजल तक पहुँच सुनिश्चित करना, बी है गरीबी रेखा से नीचे के परिवारों के सभी बच्चों को विशेष देखभाल और उपचार के तहत कवर करना, सी है बच्चों को उन प्रथाओं से बचाना जो उनके शारीरिक और मानसिक स्वास्थ्य को नुकसान पहुंचाता है, और डी है माताओं के लिए पर्याप्त प्रसव पूर्व और प्रसवोत्तर देखभाल प्रदान करना।
बच्चों के स्वास्थ्य विशेष रूप से टीकाकरण, सूक्ष्म पोषक तत्वों, सूक्ष्म पोषक तत्व कहाँ मिलेंगे? तो अधिकांशतः मिनरल्स कहाँ मिलेंगे? इसलिए नाम मिन, वाटर का नाम मिनरल्स वाटर बोला जाता है ना, क्योंकि मिनरल्स कहाँ अधिकांशतः मिलते हैं? वाटर मिलते हैं। सुरक्षित पेयजल तक पहुंच सुनिश्चित करना, क्योंकि सूक्ष्म पोषक तत्व जो है, पोषक तत्व का मतलब कि मिनरल्स, तो पोषक तत्व मिनरल्स जो है वाटर में ही मिले, इसलिए मिनरल्स वाटर बोला जाता है। मिनरल्स वाले वाटर्स को अच्छा वाटर माना जाता है। इसीलिए बच्चों के लिए राष्ट्रीय चार्टर के अनुसार सभी बच्चों के मानसिक स्वास्थ्य की सुरक्षा सुनिश्चित करने के लिए राज्य को निम्नलिखित में से कौन सा उपाय करना चाहिए? ऑप्शन ए है पर्याप्त पूरक पोषक प्रदान करना, बी है गरीबी रेखा से नीचे के बच्चों को प्राथमिक स्वास्थ्य सुविधाओं के अंतर्गत कवर करना, सी है रोकी जा सकने वाली बीमारियों के खिलाफ टीकाकरण, और डी है मानसिक स्वास्थ्य के लिए एक राष्ट्रीय आयोग। राष्ट्रीय चार्टर में सभी बच्चों के मानसिक स्वास्थ्य की सुरक्षा सुनिश्चित करने के लिए, सीधा साधा बोला है कि मानसिक स्वास्थ्य की सुरक्षा सुनिश्चित करने के लिए, जब मानसिक स्वास्थ्य की सुरक्षा सुनिश्चित करना है तो मानसिक स्वास्थ्य के लिए एक राष्ट्रीय आयोग लागू कर दो, सबसे बेटर यही होगा। बच्चों के लिए राष्ट्रीय चार्टर 2003 का अंतर्निहित उद्देश्य क्या है? ये है बाल श्रम और आर्थिक उत्पादकता को बढ़ावा देना, बी है बच्चों को सभी प्रकार के दुर्व्यवहार दुर्व्यवहार से बचाना, सी है बच्चों के पालन पोषण में राज्य की भूमिका को मजबूत करना, और डी है अनिवार्य शिक्षा की आयु कम करना। नेक्स्ट सही है आंसर है बच्चों को सभी प्रकार के दुर्व्यवहार से बचाना। आंसर सभी सही है, ऐसा नहीं है अनिवार्य शिक्षा भी जरूरी है, बच्चों का पालन पोषण भी जरूरी है, <clears throat> उत्पादकता को बढ़ावा देना ये सही नहीं है, लेकिन बाकी ये तीनों सही है। लेकिन सबसे अच्छा है बच्चों को सभी प्रकार के दुर्व्यवहार सुरक्षा दे दो, एक दो प्रकार के क्यों, सभी प्रकार के दुर्व्यवहार सुरक्षा दे दो। बच्चों के लिए राष्ट्रीय चार्टर 2003 के अनुसार शिक्षा के संबंध में माता पिता या अभिभावक का मौलिक कर्तव्य क्या है? छह से चौदह वर्ष की आयु के बीच अपने बच्चे या वार्ड को शिक्षा के अवसर प्रदान करना। बी है छह वर्ष की आयु पूरी करने तक सभी बच्चों को प्रारंभिक बचपन की देखभाल और शिक्षा प्रदान करना। सी है बच्चों का पूर्ण शारीरिक, मानसिक और सामाजिक विकास सुरक्षित करना। और डी है बच्चों को सभी प्रकार के दुर्व्यवहार से बचाना। छह से चौदह वर्ष की आयु के बीच अपने बच्चे या वार्ड को शिक्षा प्रदान करना, यही माता पिता का कर्तव्य है। आपराधिक कानून संशोधन अधिनियम, हालांकि पिछले वाला में देखें तो कर्तव्य सभी, ऐसी बात नहीं है, सबको सब बच्चों को पूर्ण शारीरिक मानसिक छह वर्ष की आयु की पूरी होने के बच्चों को प्रारंभिक बचपन की देखभाल सब कुछ है, लेकिन इसमें किस चीज़ का वर्णन है बच्चों के लिए चार्टर में, तो ये छह से चौदह वर्ष की आयु के बीच अपने बच्चों को एक आपराधिक कानून संशोधन अधिनियम 2013 ने सहमति से जुड़े मामलों में खराब चरित्र या पिछले यौन अनुभव, खराब चरित्र या पिछले यौन अनुभव के साक्ष्य के संबंध में भारतीय साक्ष्य अधिनियम में क्या बदलाव किया है? ऑप्शन ए है, इसने ऐसे साक्ष्य को प्रासंगिक बना दिया है। बी है, इसने ऐसे सबूतों को बिल्कुल अप्रासंगिक बना दिया। सी है, इसने केवल कुछ परिस्थितियों में ही ऐसे साक्ष्य की अनुमति दी है। और डी है, यह इस मामले पर चुप था। तो यह इस मामले पर चुप तो नहीं था, चुप चुप होता तो संशोधन क्यों होता, ऐसी तो बात है नहीं। तो इसने ऐसे सबूतों को बिल्कुल अप्रासंगिक बना दिया है, बस इतना ही। ये POCSO अधिनियम और इससे संबंधित जो भी एक्ट है आसपास के सभी एक्टों से संबंधित कुछ क्वेश्चन लाए थे। इसको हम लोग इससे पहले 46 मिनट की Video में हमने ट्रिक्स याद कराने की कोशिश की है। इस Video को देखने के बाद, question answer वाली Video को देखने बाद देखने के बाद उस पुरानी वाली Video को एक बार फिर देखिएगा ताकि आपको आपको क्लियर हो जाए, सब कंठस्थ हो जाए। और उसके बाद हम फिर एक बार दोनों का सम्मिलन करेंगे, दोनों Video को देखकर एक बार हम <clears throat> उसका निष्कर्ष निकालेंगे और फिर भी कुछ इंपॉर्टेंट चीज़ बच जाती है तो 10-15 मिनट की Video एक बनाकर फिर दे देंगे, तो डिलीवर कर देंगे। अभी Video से अच्छा लगा है तो शेयर करिए, अधिक से अधिक लोगों तक पहुंचाइए। चैनल को सब्सक्राइब अभी नहीं किया है तो आपने कर लीजिए और बस धन्यवाद।